Hello everyone, this is Anurag Baghel and welcome to Magnet Brains. और बच्चों आज हम क्या देखने वाले हैं? आज हम देखने वाले हैं अपने क्लास ट्वेल्थ Chemistry के CBSE Sample Paper Solution के बारे में। जैसे कि आपको इंतजार था कि आपके टर्म वन में कैसा पेपर आने वाला है, इसका हमने पहले ही आपको बता दिया था कि टर्म वन में पेपर कैसे आने वाला है, पूरा एमसीक्यू बेस्ड आने वाला है। इसके लिए मैंने आपको जो चैप्टर आने वाले हैं उनके one shot revision video upload करवा दिए हैं, आप जाके प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। इसके अलावा उनके हंड्रेड एमसीक्यू, और जब आप इन क्वेश्चन को देखेंगे सैंपल पेपर के क्वेश्चन को, आपको पता चल जाएगा कि जो हंड्रेड एमसीक्यू अपन ने जिस जिस चैप्टर के कर लिए हैं, ठीक है, आप देखेंगे सारे क्वेश्चन एज इट इज आपको मिलेंगे। तो एज इट इज पेपर आपको एग्जाम में भी मिलने वाला है, तो आप निश्चिंत हो जाइए क्योंकि हम आपके लिए सब कुछ यहां पे लेके आ चुके हैं। तो बिना देरी करे हुए पेपर का पैटर्न कैसे होगा अपने टर्म वन एग्जाम का अपन देखते हैं। चलिए देखते हैं। बात करते हैं General Instruction के बारे में। जो अपना क्वेश्चन पेपर रहेगा वो रहेगा 35 मार्क्स का। कितने मार्क्स का रहेगा? क्वेश्चन पेपर रहेगा 35 मार्क्स का। आपको ये बात याद रखनी है कि 35 मार्क्स का जो क्वेश्चन पेपर रहेगा उसमें आपको 35 एमसीक्यू आएंगे, एमसीक्यू आएंगे। अब वो 35 एमसीक्यू आपके कैसे हो सकते हैं भैया? आपके असर्शन रीजन टाइप हो सकते हैं, मैचिंग टाइप हो सकते हैं, या आप जनरल एमसीक्यू हो सकते हैं जिसमें से अपने को एक ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। देखेंगे सैंपल पेपर में सब कुछ दिया हुआ है और इसी पैटर्न में हमने 100 एमसीक्यू की सीरीज भी शुरू करी थी, आप जाके चेक कर सकते हैं, सब कुछ एकदम चंगासी है उसमें, ठीक है। चलो अब बात करते हैं अपन कि टाइम कितना रहेगा आपको 90 मिनट्स का टाइम। आपको 90 मिनट्स का मतलब मुझे भी 90 मिनट में यहां पे खत्म करना है। लेकिन आपके पास बेनिफिट क्या है, आपके पास बेनिफिट क्या है? सबसे पहले आप ये जानिएगा कि ये जो क्वेश्चन पेपर है इसको तीन सेक्शन में डिवाइड किया गया है। कितने सेक्शन में डिवाइड किया गया? तीन सेक्शन में डिवाइड किया गया है, ठीक है। सेक्शन नंबर वन में ए में कितने होंगे? 25 क्वेश्चन होंगे। अब आपके पास ऑप्शन ये है कि 25 में से आपको कितने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं? सिर्फ 20 क्वेश्चन। अटेम्प्ट एनी 20 क्वेश्चन। 25 में से आपको कितने अटेम्प्ट करने हैं? किसी भी 20 क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। सेक्शन बी, सेक्शन बी में कितने क्वेश्चन है? 24 क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें से भी आपको कितने अटेम्प्ट करने हैं? अटेम्प्ट करने हैं कोई 20 क्वेश्चन, ठीक है। और सेक्शन सी, सी में कितने क्वेश्चन है? 6 क्वेश्चन है और इसमें से आपको कितने अटेम्प्ट करने हैं? 5 अटेम्प्ट करने हैं। तो टोटल क्वेश्चन जो आपके आएंगे 20 प्लस 20 प्लस 5, टोटल होंगे 25 क्वेश्चन। ओ, टोटल होंगे अपने 20 20 40 और अटेम्प्ट एनी 5, आपके टोटल कितने होंगे? 45 क्वेश्चन होंगे। कितने होंगे? 45 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है sir. All question carry equal marks, सारे क्वेश्चन में मार्क्स कैसे हैं? इक्वल है, ठीक है। और there is no negative marking, और आपको कोई निगेटिव मार्किंग देखने नहीं मिलेगी। ये क्वेश्चन का पैटर्न होगा कि भैया सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी, और मैक्सिमम मार्क्स आपके कितने होंगे? 35 होंगे। कितने होंगे? 35 होंगे। तो शुरू करते हैं इस कहानी को। कैसा क्वेश्चन पेपर CBSE ने दिया है हमें और उसे कैसे सॉल्व करना है, क्वेश्चन का लेवल कैसा आने वाला है, यहां से पूरा आइडिया लग जाने वाला है। चलिए बात करते हैं अपन।
सबसे पहला है section A. This section consist of a 25 multiple choice question, ठीक है, and overall choice to attempt any 20 question. आपको इसमें से कितने अटेम्प्ट करने हैं? कोई भी 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। In case of more than desirable number of questions are attempted, आपने 20 में से ज्यादा मान लीजिए 21 और 22 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिए, ओनली फर्स्ट 20 क्वेश्चन, तो सिर्फ पहले 20 क्वेश्चन को ही कंसीडर किया जाएगा इवोल्यूशन के लिए, ठीक है, इवोल्यूशन के लिए ये चीज इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो कोई भी 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना जो आपको अच्छे से बनते हो, ठीक है। चलो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की, तो शुरू करें फुल एनर्जी फुल जोश के संग। चलो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या है। Which of the following statement is true. क्या पूछा है, कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है। चलो देखते हैं। The melting point of phosphorus, आपका melting point of phosphorus is less than that of nitrogen. Melting point of phosphorus is less than that of nitrogen. नहीं, नाइट्रोजन का मेल्टिंग पॉइंट कैसा होता है, ज्यादा होता है। Sorry, melting point of phosphorus is less than that of nitrogen. नहीं, फास्फोरस का मेल्टिंग पॉइंट कैसा होता है, ज्यादा होता है नाइट्रोजन की तुलना में। ये स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरा क्या है, nitrogen is highly reactive while phosphorus is inert. अरे कैसी बात कर रहा है, नाइट्रोजन को हमने देखा था कि नाइट्रोजन में ये बॉन्ड ऑर्डर 3 आता था, बॉन्ड ऑर्डर 3 आता था, और ये आपने देखा इसमें जो ये बॉन्ड होता है, बॉन्ड होता है काफी स्ट्रांग होता है। बॉन्ड कैसा होता है, काफी स्ट्रांग होता है, और बॉन्ड इतना स्ट्रांग होता है कि ये बॉन्ड रूम टेम्परेचर पे आसानी से टूटता नहीं है, इसीलिए नाइट्रोजन कैसा होता है, इनर्ट होता है। नाइट्रोजन कैसा होता है, इनर्ट होता है, या ये कह सकते हैं नाइट्रोजन में पी पाई पी पाई बॉन्डिंग जो पाई जाती है वो वेरी स्ट्रांग होती है। कैसी बॉन्डिंग, क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड में एक सिग्मा दो पाई होते हैं, एक सिग्मा दो पाई होते हैं, इसमें पाई जाने वाली पी पाई पी पाई बॉन्डिंग काफी स्ट्रांग होती है, ये बॉन्ड आसानी से नहीं टूटता, और जब आसानी से नहीं टूटेगा तो ये रूम टेम्परेचर पे इनर्ट पाया जाएगा। ये स्टेटमेंट भी गलत हो गई। Nitrogen is highly reactive, nitrogen highly reactive नहीं है। आप सुनिएगा, nitrogen show higher catenation tendency than phosphorus. Group 15 में फास्फोरस की कैटिनेशन टेंडेंसी ज्यादा होती है ना कि नाइट्रोजन की। ये स्टेटमेंट भी अपना गलत हो गया। क्या बोला मैंने, ग्रुप 15 में सारे क्वेश्चन आप देखेंगे, जब मैंने 100 एमसीक्यू कराए थे और मैंने आपसे कहा था बेटा मैं 100 एमसीक्यू पी ब्लॉक के नहीं करा रहा हूं, मैंने ग्रुप 15 के 100 एमसीक्यू, ग्रुप 16 के 100 एमसीक्यू इस तरीके से कराए हैं। तो nitrogen show higher catenation tendency than phosphorus, नहीं, फास्फोरस की कैटिनेशन टेंडेंसी ज्यादा होती है। और N N bond is weaker than PP bond. N N bond कैसा होता है, वीकर होता है देन पीपी बॉन्ड। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि एन एन बॉन्ड जो है वो वीक है किसकी तुलना में, पीपी बॉन्ड की तुलना में। ऐसा क्यों, समझिएगा। नाइट्रोजन में, नाइट्रोजन में साइज छोटा होने की वजह से, साइज छोटा होने की वजह से, साइज छोटा होने की वजह, एन एन सिंगल बॉन्ड बोल रहा है, एन एन सिंगल बॉन्ड बोल रहा है। नाइट्रोजन में साइज छोटा होने की वजह से क्या बढ़ जाता है, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन बढ़ जाता है, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन बढ़ जाता है, और एन एन बॉन्ड कैसा हो जाता है, वीक हो जाता है, किसकी तुलना में, पीपी बॉन्ड की तुलना में। लेकिन फास्फोरस की बात करेंगे आप फॉस्फोरस की बात करेंगे तो फॉस्फोरस का साइज बड़ा होने की वजह से बॉन्ड, उसमें इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन ज्यादा काम नहीं करता और वो बॉन्ड थोड़ा स्ट्रांग होता है। तो एन एन बॉन्ड कैसा होता है? वीक होता है। इसकी वजह क्या है? नाइट्रोजन का साइज छोटा होने की वजह से इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन बढ़ा और बॉन्ड वीक पड़ गया। दिस इज ट्रू स्टेटमेंट, बाकी सारे स्टेटमेंट गलत हैं। जल्दी आइए, बाकी सारे स्टेटमेंट गलत हैं, जल्दी आइए। क्लियर है? ग्रुप 15 का मैंने वन शॉट रिवीजन वीडियो करा दिया है, 16 का करा दिया है, 17 का करा दिया है। क्लियर है? चलो आगे बढ़ाते हैं कहानी को, आगे बढ़ाते हैं कहानी को। अगला क्वेश्चन है, which of the following is, which of the following is an non stoichiometric defect. What is non stoichiometric defect? Defect के बारे में हमने बात करी थी, डिफेक्ट इन सॉलिड के बारे में, डिफेक्ट इन सॉलिड के बारे में बात करी थी और मैंने आपसे कहा था, मैंने आपसे कहा था कि डिफेक्ट इन सॉलिड या तो स्टोइशियोमेट्रिक होते हैं, स्टोइशियोमेट्रिक होते हैं, स्टोइशियो, स्टोइशियोमेट्रिक होते हैं या नॉन स्टोइशियोमेट्रिक होते हैं, नॉन स्टोइशियोमेट्रिक होते हैं, नॉन स्टोइशियोमेट्रिक होते हैं। और एक और अपन ने देखा था डोपिंग डिफेक्ट, तीसरा एक अपन ने देखा था डोपिंग डिफेक्ट या इंप्योरिटी डिफेक्ट। स्टोइशियोमेट्रिक डिफेक्ट में मैंने कहा था before the defect and after the defect stoichiometry remain same, मतलब ratio of cation and anion before the defect and after the defect same आता है। और इसमें हमने देखा था दो टाइप के डिफेक्ट, एक देखा था हमने फ्रैंकल डिफेक्ट, एक देखा था हमने फ्रैंकल डिफेक्ट और एक देखा था हमने शॉटकी डिफेक्ट। क्या देखा था? शॉटकी डिफेक्ट, शॉटकी डिफेक्ट, ठीक है। Before and after the defect the ratio of cation and anion remain same, ratio बोल रहा हूं, ठीक है। लेकिन नॉन स्टोइशियोमेट्रिक डिफेक्ट मैंने कहा था कि ये मेटल एक्सेस भी हो सकता है, मेटल एक्सेस भी हो सकता है, स्टोइशियोमेट्री बदल गई, स्टोइशियोमेट्री बदल गई मेटल एक्सेस में, मेटल का एक्सेस आ गया, ठीक है, या मेटल का डेफिशिएंसी डिफेक्ट देखने मिल सकता है, मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट देखने मिल सकता है, मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट देखने मिल सकता है। तो आपसे यही पूछा गया नॉन स्टोइशियोमेट्रिक डिफेक्ट कौन सा है? क्या फ्रैंकल नॉन स्टोइशियोमेट्रिक है? नहीं, ये तो स्टोइशियोमेट्रिक आगे शॉर्ट की है, नहीं, metal deficiency defect is a non stoichiometric defect. आइए, ये क्वेश्चन भी मैंने एज इट इज कराया था, ये क्वेश्चन भी मैंने 100 एमसीक्यू की सीरीज में एज इट इज कराया था आपको कि, अ, भैया डिफेक्ट्स पे, अ, कैसे क्वेश्चन है। वन शॉट रिवीजन में मैंने इसे कराया है डिटेल में। क्लियर है? चलो आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं कहानी को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना आइडेंटिफाई द लॉ। आपको उस लॉ को आइडेंटिफाई करना है जो कहता है फॉर एनी सॉल्यूशन, किसी सॉल्यूशन के लिए the partial pressure, the partial vapour pressure of each volatile component, partial Vapour pressure of each volatile component in the solution is directly proportional to its mole fraction, is directly proportional to its mole fraction. तो हमने बताया था PA is equal to किसके बराबर था, P naught A X A के बराबर, या PB किसके बराबर था, PB किसके बराबर था, P naught B X B के बराबर। मतलब आपको ये पता था, ये अपन देख चुके थे, ये देख चुके थे अपन, ये अपन देख चुके थे। कौन सा लॉ बता रहा था अपने को, देखो क्या बोल रहा है, for any solution the partial vapour pressure of each volatile component in the solution is directly proportional to its mole fraction. ये अपन देख चुके हैं, ये अपन देख चुके हैं, ये अपन देख चुके हैं। कौन सा लॉ था, राउल्ट्स लॉ। कौन सा लॉ था, राउल्ट्स लॉ, राउल्ट्स लॉ। कौन सा लॉ है अपना, राउल्ट्स लॉ है। तो आंसर क्या होगा अपना, हेनरी लॉ नहीं, ठीक है, राउल्ट्स लॉ। डाल्टन्स लॉ नहीं, डाल्टन्स लॉ तो पार्शियल प्रेशर, टोटल प्रेशर किसके बराबर होता है, टोटल प्रेशर अगर बहुत सारी गैसेस हैं उनका ईच कंपोनेंट का प्रेशर का अगर अपन सम करते जाएँ तो टोटल प्रेशर के बराबर होता है। ये नहीं, गैलुसैक लॉ नहीं, दिस इज राउल्ट्स लॉ। जल्दी आइए, सेम स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन अपन ने देखा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है pink colour of LiCl is due to, pink colour LiCl का किस वजह से होता है। अब मैंने आपसे बताया था, अब मैंने आपसे बताया था, जैसे मैंने LiCl नहीं लिया था, मैंने NaCl का एग्जांपल लिया था। देखना मैं जो कराया है मैं बता दे रहा हूं, मैं फिर LiCl भी ले लूं। मेरे पास NaCl है मान लीजिए, NaCl का क्रिस्टल है, NaCl का क्रिस्टल है मान लीजिए, ये मैंने NaCl का क्रिस्टल बनाया। अब इसे मैंने सोडियम वेपर की प्रेजेंस में गर्म करा, सोडियम वेपर की प्रेजेंस में गर्म करा, सोडियम वेपर की प्रेजेंस में गर्म करा, तो हुआ क्या, कुछ तो हुआ है, कुछ हो गया है, क्या हुआ, कुछ तो हुआ है। अब सोडियम वेपर में, ये सोडियम वेपर की प्रेजेंस में गर्म करा तो ये सोडियम किसमें टूटा, सोडियम पॉजिटिव और एक इलेक्ट्रॉन में, एक इलेक्ट्रॉन में, ठीक है, समझते चलना, समझते चलना। अब सोडियम ने तो इंटरस्टिशियल साइट पे आ गया, मेटल का एक्सेस हो गया, मेटल का एक्सेस हो गया, लेकिन साथ में, साथ में एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन अब बैलेंस करने के लिए आपको पता होना चाहिए ये सॉलिड इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी बैलेंस करना चाहेगा। यहाँ पे साथ में एनायनिक वैलेंसी डेवलप हुई और उस एनायनिक वैलेंसी में ये जो इलेक्ट्रॉन था, चलो छैया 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 करते करते, चलो छैया छैया करते करते यहाँ आ गया, यहाँ आ गया इलेक्ट्रॉन, यहाँ आ गया इलेक्ट्रॉन, ठीक है। जब इलेक्ट्रॉन इंटरस्टिशियल साइट में प्रेजेंस होता है तो इसे हम कहते हैं F centre, F centre, F centre. इसकी वजह से इसमें आता था येलो कलर, इसकी वजह से इसमें आता था येलो कलर, ठीक है। इसकी वजह से क्या जनरेट होती थी, कंडक्टिविटी। क्या जनरेट होती थी, कंडक्टिविटी। इसकी वजह से क्या जनरेट होता था, पैरामैग्नेटिक बिहेवियर। क्या, क्या जनरेट होता था, पैरामैग्नेटिक बिहेवियर। ये मैंने आपको बताया था।
एफ सेंटर का मतलब क्या है? फारबे सेंटर। एफ सेंटर का मतलब क्या है? फारबे सेंटर। तो पिंक कलर। अब LiCl कैसा देता है आपका? पिंक कलर देता है। सेम यही कहानी, देखिए लिथियम सोडियम, लिथियम और सोडियम एक ही ग्रुप में आते हैं। लिथियम और सोडियम किस में आते हैं? एक ही ग्रुप में आते हैं। अगर लिथियम और सोडियम एक ही ग्रुप में आते हैं तो जो अपना LiCl का कलर होता है वो पिंक कलर होता है, वो किस वजह से हो रहा है? देखो यहाँ पे मेटल का एक्सेस हो गया, तो आंसर क्या होगा? मेटल एक्सेस डिफेक्ट। प्लीज इतना नोट डाउन करो। चलिए, अगर इस क्वेश्चन को आपने देख लिया कि हाँ भैया LiCl का कलर किस वजह से, मेटल एक्सेस डिफेक्ट की वजह से, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, which of the following isomer has highest melting point? किस आइसोमर का हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट है? चलो देखते हैं। वन टू डाइक्लोरोबेंजीन, वन टू डाइक्लोरोबेंजीन, ये है अपना one two dichlorobenzene, this is one, this is two, one two dichlorobenzene. दूसरा है अपना one three dichlorobenzene, this is one three dichlorobenzene, this is one three dichlorobenzene, ठीक है। चौथा, तीसरा है अपना वन फोर डाइक्लोरोबेंजीन, वन फोर डाइक्लोरोबेंजीन। इस पैरा आइसोमर का मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होता है। क्यों? क्योंकि ये जो पैरा है, इसको ऐसा समझना, ये जो समझना, ये क्रिस्टल लैटिस में अपनी ज्योमेट्री की वजह से आसानी से फिट होते हैं और इसकी वजह से इनका मेल्टिंग पॉइंट कैसा आता है? हाईएस्ट आता है। एनसीईआरटी में एज इट इज दिया हुआ है। ऑर्थो मेटा और पैरा में पैरा आइसोमर, जब आप हेलो एल्केन हेलो एरीन पढ़ेंगे, तीसरा पेज पढ़ेंगे, पहला दूसरा और इधर तीसरे साइड फिजिकल प्रॉपर्टी में दिया हुआ है, इसका मेल्टिंग पॉइंट हाईएस्ट पाया जाता है। तो वन टू डाइक्लोरो बेंजीन में हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट आपको देखने मिलेगा। प्लीज नोट डाउन करो इसे, प्लीज इसे नोट डाउन करो। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Which one of the following reaction, कौन सी ऐसी रिएक्शन है is not explained by the, is not explained by the open chain structure of glucose. Glucose के ओपन चेन स्ट्रक्चर के थ्रू आप नहीं समझा सकते, ऐसी कौन सी रिएक्शन है? तो समझना, फॉर्मेशन ऑफ पेंटा एसिटेट, आपको बनाना है penta acetate of glucose with acetic anhydride. अगर मान लीजिए आपने ग्लूकोज है, ग्लूकोज है C H two O H, C H O H whole four, C H O H whole four और इधर सी एच ओ, आपने पेंटा एसिटेट से रिएक्शन करी, पेंटा एसिटेट बनाया, किसके साथ रिएक्शन करके? C H three C O O C O C H three, acetic anhydride के साथ रिएक्शन करके आपने पेंटा एसिटेट बनाया। तो इस रिएक्शन को तो आप समझा सकते हैं कि भैया पेंटा एसिटेट का बनना इसके, इससे और इससे रिएक्शन कर जाएगा, पेंटा एसिटेट का बनना आप ओपन चेन स्ट्रक्चर के बेसिस पे समझा सकते हैं। अगला है formation of formation of addition of two four dinitro Two four D N P, two four dinitrophenyl hydrazine, two four D N P reagent क्या है? टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन क्या है? टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन। देखिएगा ये होता है आपका हाइड्राजीन, ये होता है आपका हाइड्राजीन, ठीक है। अगर मैंने हाइड्राजीन में से एक एच हटाया और यहां लगाया फिनाइल ग्रुप, यहां लगाया फिनाइल ग्रुप और टू फर्स्ट सेकंड टू और फोर पे मैंने नाइट्रो ग्रुप लगाया, ये हो गया मेरा two four D N P, two four D N P. ये रिएक्शन करेगा आपके किससे? ये आपके रिएक्शन करेगा किससे? ग्लूकोज से रिएक्शन करेगा, ग्लूकोज से रिएक्शन करेगा। ये ओपन चेन स्ट्रक्चर से आप समझा सकते हैं, ये आप समझा सकते हैं, ठीक है। Silver mirror formation, silver mirror formation with Tollens reagent test, Tollens reagent test. जैसे ही आप टॉलेंस रिएजेंट की रिएक्टिंग स्पीसीज क्या होती है? Ag2O होती है। क्या होती है? Ag2O होती है। जैसे ही आप करेंगे ये ऑक्सीडेशन कराएगा, ऑक्सीडेशन कराएगा और सिल्वर प्रेसिपिटेट देता है, इसलिए इसे सिल्वर मिरर टेस्ट कहते हैं। ये भी आप ओपन चेन स्ट्रक्चर के बेसिस पे समझा सकते हैं। लेकिन जो बात कर रहा है existence of alpha and beta form of glucose, glucose के अल्फा फॉर्म और बीटा फॉर्म, ये आप ओपन चेन स्ट्रक्चर के बेसिस पे कभी नहीं समझा सकते। इसे समझाने के लिए आपको इसके साइक्लिक स्ट्रक्चर के बेसिस पे ही आप समझा सकते हैं। तो answer should be D. Answer क्या होना चाहिए? डी होना चाहिए, ठीक है। तो which one of the following is not explained on the basis of open chain structure of glucose, तो वो कौन सा होगा? Existence of alpha and beta form of glucose. इसके लिए आप ओपन चेन स्ट्रक्चर का यूज नहीं कर सकते। क्लियर है? चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़े, अगले क्वेश्चन पे बढ़े। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना Williamson synthesis, Williamson synthesis of preparing dimethyl ether is an, Williamson synthesis dimethyl ether आपको बनाना है, किसका एग्जांपल होती है ये? SN2 reaction का एग्जांपल होती है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन बाईमोलिकुलर रिएक्शन का एग्जांपल होती है। किसका एग्जांपल होती है? SN2 reaction का एग्जांपल होती है। तो Williamson synthesis of preparing dimethyl ether is an example of SN2 reaction. Clear है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे साथ chlorine water, chlorine water, chlorine water, ये है chlorine water on reaction with loses its yellow colour, chlorine loses its yellow colour on standing because, ये अपना येलो कलर खो देता है रखे रखे, ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है? ठीक है, मान लीजिए ये कंटेनर में रखा हुआ है क्लोरीन वाटर, मान लीजिए क्लोरीन वाटर रखा है, ठीक है, रखे रखे ये अपना येलो कलर खो देता है। इसका कलर कैसा होता है? येलो कलर होता है। ये रखे रखे अपना येलो कलर खो देता है। ये किस वजह से होता है, किस वजह से होता है? ध्यान दीजिएगा, रिएक्शन को कंप्लीट करता हूं। ये बनेगा HCl, क्या बना HCl और क्या बना HClO, HClO किस वजह से? तो देखिएगा HCl gas is prepared due to action of sunlight, ये नहीं हो सकता। दूसरा, a mixture of HOCl and HCl is produced in the presence of light, ये स्टेटमेंट सही है।
HOCl and hydrogen gas is produced, बिल्कुल गलत है। Mixture of HCl and ClO3 is produced due to the action of sunlight, नहीं, सनलाइट की प्रेजेंस में ये क्या बनाता है, HCl और HOCl produce करता है, इस वजह से इसका येलो कलर क्या हो जाता है, लूज हो जाता है। इस वजह से इसका येलो कलर क्या हो जाता है, लूज हो जाता है। ग्रुप 17 का एज इट इज क्वेश्चन है, प्लीज नोट डाउन करो इसे। क्लोरीन ऑन स्टैंडिंग या chlorine water on standing loses its yellow color due to the formation of HCl and HClO, due to the formation of HCl and HClO। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है मेरे सामने, during dehydration of alcohol, during dehydration of alcohol to alkene, to alkene by heating with concentrated H2SO4, the initial step is. चलो इसके लिए तो पूरी मैकेनिज्म देखना पड़ेगा, जहाँ मैकेनिज्म लगेगी मैं बताते चलूँगा। चलो डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल मेरे पास है, मान लीजिए अल्कोहल C H three C H two O H, ये this is alcohol. Oxygen group 16 का मेंबर है, वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन, 1 2 3 4 5 6, 6 इलेक्ट्रॉन, ठीक है। इसकी रिएक्शन आपने किससे करे, इसकी रिएक्शन आपने किससे करे, इसकी रिएक्शन करे आपने कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ। क्या मैं इसे ऐसा लिख सकता हूं, क्या मैं इसे ऐसा लिख सकता हूं? यस सर, बिल्कुल लिख सकते हैं। सबसे पहली स्टेप क्या होगी, सबसे पहली स्टेप क्या होगी, प्रोटोनेशन ऑफ अल्कोहल, अल्कोहल का प्रोटोनेशन, ये अटैक करेगा, इधर देखिए, ठीक है। क्या बना आपका, क्या बना आपका C H three C H two H two, ठीक है, और ये आपका बन गया O, इससे कौन जुड़ गया आपका, प्रोटोनेशन हो गया, प्रोटोनेशन हो गया, ये H जुड़ा हुआ है, ये H जुड़ा हुआ है, ठीक है सर। अब दूसरी स्टेप में क्या होगा, कार्बोनियम आयन का फॉर्मेशन। दूसरी स्टेप में, पहली स्टेप में क्या हुआ जल्दी बताइए, प्रोटोनेशन ऑफ अल्कोहल। पहली स्टेप में क्या हुआ, प्रोटोनेशन ऑफ अल्कोहल, अल्कोहल। दूसरी स्टेप में क्या होगा, दूसरी स्टेप में क्या होगा समझिएगा, दूसरी स्टेप में होगा कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन। ये वाटर निकल गया, निकल गया, आपका बना, आपकी कार्बोकैटायन बनी, आपकी क्या बनी, कार्बोकैटायन बनी। दूसरी स्टेप में क्या बना, फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन। दूसरी स्टेप क्या है, फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन। और याद रखिएगा कभी भी कार्बोनियम आयन या कार्बोकैटायन बनती है तो 1 डिग्री से ज्यादा स्टेबल 2 डिग्री, 2 डिग्री से 3 डिग्री होता है। अगर 1 डिग्री से लग रहा है कि आप 2 डिग्री बना सकते हैं तो आप हाई-, हाइड्राइड शिफ्ट या मिथाइल शिफ्ट कर दीजिए। 2 डिग्री से लग रहा है 3 डिग्री बना सकते हैं तो हाइड्राइड शिफ्ट या मिथाइल शिफ्ट कर दीजिए। लेकिन यहां तो ऐसे ही आपकी कौन सी ऑलरेडी 1 डिग्री है, इधर भी अगर हाइड्राइड शिफ्ट करोगे तो ही 1 डिग्री आएगी, तो ये 1 डिग्री कार्बोनियम आयन ही पॉसिबल होगी, 1 डिग्री कार्बोनियम आयन ही पॉसिबल है, यही पॉसिबल है, यही पॉसिबल है। तो तीसरी स्टेप में क्या होगा, तीसरी स्टेप में क्या होगा, ये हाइड्रोजन का रिमूवल होगा, हाइड्रोजन का रिमूवल होगा और ये बॉन्ड इधर आ जाएगा और आपका क्या बन जाएगा, एल्कीन का फॉर्मेशन हो जाएगा, जिसे अपन नाम देंगे ईथ ईन, ईथ ईन, ईथ ईन। तो पहली स्टेप क्या है, पहली स्टेप क्या है आपका, आ, पहली स्टेप क्या है? प्रोटोनेशन ऑफ अल्कोहल। तो during dehydration of alcohol to form to alkene by heating with concentrated H2SO4, the initial step is protonation of alcohol. Please note down करो, पहली स्टेप में क्या बनता है आपका? अल्कोहल बनता है प्रोटोनेशन से। तो पहली स्टेप में प्रोटोनेशन ऑफ अल्कोहल होगा, पहली स्टेप में प्रोटोनेशन ऑफ अल्कोहल होगा। क्लियर है? क्लियर है? चलो अगली कहानी मेरी जुबानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एमॉर्फस सॉलिड्स आर। अब ध्यान दीजिएगा, सॉलिड दो टाइप के होते हैं। सॉलिड स्टेट का वन शॉट वीडियो देखना मेरा। सॉलिड दो टाइप के होते हैं, ठीक है। एक होता है ट्रू सॉलिड, एक होता है ट्रू सॉलिड और एक होता है, इसी को कहते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड, ट्रू सॉलिड या क्रिस्टलाइन सॉलिड, क्रिस्टलाइन सॉलिड। और दूसरा होता है अपना, अ, स्यूडो सॉलिड, स्यूडो सॉलिड या स्यूडो सॉलिड या एमॉर्फस सॉलिड, स्यूडो सॉलिड या एमॉर्फस सॉलिड। अब ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, ट्रू सॉलिड जो होते हैं, इनका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था, ट्रू सॉलिड आई एन आइसोट्रॉपिक होते हैं नेचर में, एन आइसोट्रॉपिक होते हैं नेचर में। मतलब क्या है, अगर आप कुछ physical property like, uh, chemical resistance और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में बात करेंगे, कौन-कौन सी फिजिकल प्रॉपर्टी, मैंने जैसे बात कर ली physical property, physical property like, um, resistance, resistance या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में बात करेंगे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में बात करेंगे। किसी सॉलिड को मैं देखूँगा, किसी सॉलिड को मैं देखूँगा, ये तो वैसे लॉन्ग रेंज ऑर्डर फॉलो करते हैं ट्रू सॉलिड। किसी सॉलिड को मैं देखूँगा, जैसे ये ट्रू सॉलिड ले लिया मैंने, NaCl ले सकता हूँ, क्वार्ट्ज ले सकता हूँ, कुछ भी ले सकता हूँ ट्रू सॉलिड का एग्जाम्पल। मैं इस प्रॉपर्टी को नापूँगा लाइक रेजिस्टेंस, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो मान लीजिए इस डायरेक्शन से नापा तो एक्स, इस डायरेक्शन से नापा तो वाई, अलग अलग डायरेक्शन में ये अलग अलग वैल्यू शो करते हैं, अलग अलग डायरेक्शन में ये क्या शो करते हैं, अलग अलग वैल्यू शो करते हैं, इसे कहते हैं एन आइसोट्रॉपिक इन नेचर। लेकिन मैं अगर एमॉर्फस सॉलिड की बात करूँगा तो ये कैसे होते हैं, ये कैसे होते हैं, they are isotropic in nature, isotropic in nature. इसका मतलब क्या है, मैं अलग अलग डायरेक्शन से इन फिजिकल प्रॉपर्टी की वैल्यू नापूँगा तो मुझे सेम मिलेगी। तो ये है amorphous solids are isotropic, isotropic in nature. बहुत सिंगल वर्ड है। आइसोटोप अलग होते हैं जिनका एटॉमिक नंबर सेम लेकिन मॉलिक्यूलर, अ, मास अलग अलग, लेकिन ये आइसोटोपिक है और ये आइसोट्रॉपिक है, इसे कहते हैं आइसोट्रॉपिक। कि अगर अलग अलग डायरेक्शन में नापोगे तो वैल्यू आपको कैसी मिलेगी, सेम मिलेगी। और एमॉर्फस सॉलिड्स या स्यूडो सॉलिड कैसे होते हैं, आइसोट्रॉपिक इन नेचर होते हैं। चलो अगली कहानी, अगली कहानी, अगला है which of the following reaction is used to prepare salicylaldehyde. आपको सैलिसिल्डिहाइड बनाना है। सैलिसिल्डिहाइड क्या होता है, ध्यान दीजिएगा।
This is salicylaldehyde, this is salicylaldehyde. इसके लिए आप किसका यूज करते हैं? तो इसके लिए Kolbe reaction, Etard reaction, Reimer Tiemann reaction या स्टीफन रिएक्शन। तो इसके लिए हम यूज करते हैं रीमर टीमन रिएक्शन। रीमर टीमन रिएक्शन क्या होती है? आपने फिनॉल लिया, फिनॉल लिया, आपने क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन करी, क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन करी और आप NaOH या KOH की रिएक्शन कर दो तो आपको मिलेगा सैलिसिल्डिहाइड। और इस रिएक्शन में अपनी जो इंटर अपना जो इलेक्ट्रोफाइल होता है वो होता है डाइक्लोरोकार्बीन, डाइक्लोरोकार्बीन जो कि एक डाइक्लोरोकार्बीन जो कि एक अपनी सिंगलेट कार्बीन है, जो कि अपनी एक क्या है, सिंगलेट कार्बीन है, जो कि अपनी क्या है, एक सिंगलेट कार्बीन है। तो आंसर क्या होगा? अगर आपको सैलिसिल्डिहाइड बनाना है तो किस रिएक्शन का यूज करोगे आप? रीमर टीमन रिएक्शन का यूज करोगे। किसका यूज करोगे? रीमर टीमन रिएक्शन का यूज करोगे। क्लियर है? Which of the following reaction is used to prepare salicylaldehyde? The Reimer Tiemann reaction. Reimer Tiemann reaction अच्छी है, नेम रिएक्शन बढ़िया है। बढ़े आगे, चलो नेक्स्ट अगला है, which of the following is an example of solid solution? Solid solution, solid solution आपका किसका एग्जांपल पूछ रहा है? सॉलिड सॉल्यूशन का। सी वाटर नहीं सर, सॉलिड सॉल्यूशन का। शुगर सॉल्यूशन नहीं सर, स्मोक नहीं सर, लेकिन 22 कैरेट गोल्ड, 22 कैरेट गोल्ड, ठीक है, ये किसका एग्जाम्पल है? सॉलिड सॉल्यूशन का। कोई भी अलॉय जब बनती है तो याद रखिएगा दो अलग-अलग सॉलिड को मिक्स करने के से बनती है और वो साल-, अ, सारे एग्जाम्पल होते हैं किसका? सॉलिड सॉल्यूशन का। फॉर एग्जाम्पल आप जैसे ये तो 22 कैरेट गोल्ड था, आप ब्रास ले सकते हैं, आप ब्रास ले सकते हैं, आप ब्रॉन्ज ले सकते हैं, ब्रॉन्ज ले सकते हैं। जैसे ये कॉपर, कॉपर और इसमें क्या होता है जिंक, और इसमें क्या होता है टिन, यह अलग-अलग एलॉय है। ये सब किसका एग्जाम्पल होती है? सॉलिड सॉल्यूशन का। तो यहाँ पे 22 कैरेट गोल्ड किसका एग्जाम्पल होगा अपना? सॉलिड सॉल्यूशन का। क्लियर है? चलो next question, next question, easy question दिए हैं, बहुत इजी दिए हैं इन्होंने। The boiling point of alcohol, कोई भी अल्कोहल है उनके boiling point higher than hydrocarbon, hydrocarbon की तुलना में ज्यादा होते हैं, हाइड्रोकार्बन की तुलना में ज्यादा होते हैं, ठीक है। ये किस वजह से होता है? आ, ये किस वजह से होता है? ये किस वजह से होता है? क्योंकि अल्कोहल किसके द्वारा बाइंड हो जाते हैं? हाइड्रोजन बॉन्डिंग के द्वारा बाइंड हो जाते हैं। तो आंसर क्या आएगा? Hydrogen bonding. हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से ही अल्कोहल के बॉइलिंग पॉइंट कैसे हो जाते हैं? बढ़ जाते हैं। तो answer should be hydrogen bonding. The boiling point of alcohols are higher than those of the hydrocarbon of comparable masses due to hydrogen bonding.
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, which of the following has lowest boiling point. किसका बॉइलिंग पॉइंट लोएस्ट होता है? अब समझिएगा होता क्या है, होता क्या है, H2O group 16 की बात कर रहा है ये, H2O, H2S, H2SE, H2TE, H2TE और H2PO। तो अब क्या होता है, लोएस्ट बॉइलिंग पॉइंट किसका होता है? अब जैसे जैसे मॉलिक्यूलर मास बढ़ रहा है या साइज बढ़ रहा है, साइज बढ़ रहा है या मॉलिक्यूलर मास बढ़ रहा है, मॉलिक्यूलर मास बढ़ रहा है, ठीक है, वॉन्डर वॉल फोर्स भी बढ़ते जाएँगे तो बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ते जाना चाहिए, बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ते जाना चाहिए, ऑर्डर ये होना चाहिए। लेकिन वाटर का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है, क्यों? क्योंकि वाटर को अगर आप देखेंगे, वाटर को आप देखेंगे, इसमें एक एक्स्ट्रा बॉन्डिंग पाई जाती है, एक वाटर मॉलिक्यूल चार और वाटर मॉलिक्यूल से घिर जाएगा, एक वाटर मॉलिक्यूल चार और वाटर मॉलिक्यूल से घिर जाएगा, एक वाटर मॉलिक्यूल चार और वाटर मॉलिक्यूल से घिर जाएगा, एक वाटर मॉलिक्यूल चार और वाटर मॉलिक्यूल से घिर जाएगा, और इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाने लगती है। क्या पाई जाने लगती है? एडिशनल हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाने लगती है, इसीलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट हाईएस्ट हो गया। लेकिन लोएस्ट किसका देखने मिलेगा? H2S का। तो आंसर शुड बी लोएस्ट पूछा है तो आंसर शुड बी H2S। देखिए H2S का आपको कैसा देखने मिलेगा? लोएस्ट देखने मिलेगा। बोलो कोई दिक्कत? बोलो कोई दिक्कत? नो सर, कोई दिक्कत नहीं। नो सर, कोई दिक्कत नहीं। चलो नेक्स्ट बढ़ जाएँ आगे। Next question, which of the following statement is correct? कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ठीक है, fibrous proteins are generally soluble in water. Fibrous protein water में सॉल्युबल नहीं होते, गलत स्टेटमेंट हो गया। Albumin is an example of fibrous protein, नहीं, ये ग्लोबुलर प्रोटीन का एग्जांपल है, फाइब्रस का नहीं। ये किसका एग्जांपल है? ग्लोबुलर प्रोटीन का एग्जांपल है, फाइब्रस का नहीं। ग्लोबुलर प्रोटीन का एग्जांपल है, फाइब्रस का नहीं। ठीक है सर। अगला पूछ रहा है, in fibrous protein the structure is stabilised by, the structure is stabilised by hydrogen bond. अरे नहीं नहीं, डाइसल्फाइड बॉन्ड आंसर नहीं हो सकता, ये भी गलत स्टेटमेंट हो गया। ठीक है, pH does not affect the primary structure of protein, बिल्कुल सही है, पीएच कभी भी प्राइमरी स्ट्रक्चर को अफेक्ट नहीं करता, ये किसको अफेक्ट करता है? टर्शरी स्ट्रक्चर को अफेक्ट करता है। तो answer should be D, the pH does not affect the primary structure of protein. pH किसको अफेक्ट करता है? pH should affect the tertiary structure of protein. तो आंसर शुड बी डी। क्या सही है? सिर्फ आंसर डी सही है। कहां का क्वेश्चन है? बायोमोलिक्यूल्स का क्वेश्चन है। कहां का क्वेश्चन है? बायोमोलिक्यूल्स का क्वेश्चन है। जल्दी ही मैं बायोमोलिक्यूल का वन शॉट रिवीजन वीडियो और उसके एमसीक्यू लेके आने वाला हूं, चिंता ना करिए, सब होगा। Magnet Brains में आपको सब मिलेगा, और ये मेरी वादा रहा आपसे, जो वादा किया सो वादा निभाना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट है अपना मेजर प्रोडक्ट ऑब्टेन्ड। आपका मेजर प्रोडक्ट आपको बताना obtained on the reaction of three phenyl propene. आपके पास है three phenyl one two three, three phenyl propene with H B R, with H B R. आपने एच बी आर से रिएक्शन करे, एच बी आर से रिएक्शन करे, किसकी प्रेजेंस में करे? In presence of organic peroxide. जैसे हम कौन सा परऑक्साइड ले सकते हैं? बेंजोइल परऑक्साइड ले लें। चलो हमने ले लिया, मान लीजिए कोई परऑक्साइड, बेंजोइल परऑक्साइड की प्रेजेंस में करा। अगर परऑक्साइड आ गया मतलब परऑक्साइड लिंकेज होगी, जैसे ही परऑक्साइड आ गया और एच बी आर है, कहानी समझना, जैसे ही परऑक्साइड आ गया, परऑक्साइड आ गया और एच बी आर है, तो ये हो गया एंटी मार्कोनिकॉफ लॉ। कौन सा हो गया? Anti Markovnikov's law, Markovnikov's law, ठीक है। ये कौन सा लॉ हो गया? Anti Markovnikov's law. अब क्या होगा? एंटी मार्कोनिकॉफ लॉ क्या कहता है कि भैया जो निगेटिव पार्ट होता है एल्कीन का, वैसे तो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को फॉलो करता है, ठीक है, लेकिन मैकेनिज्म नहीं बता रहा हूं, सिंपल तरीके से बता रहा हूं। जो निगेटिव पार्ट होता है वहां जाता है जहां पे ज्यादा हाइड्रोजन हो, पॉजिटिव वहां जाता है जहां कम हाइड्रोजन हो। तो आपका जो प्रोडक्ट बना वो ये बना सी एच टू, यहां आ गया, यहां नहीं, यहां आ गया सी एच टू, ये आ गया सी एच टू और ये बी आर। प्रोडक्ट क्या बना? One two three, one phenyl three bromo propane. क्या बन गया? One phenyl three bromo propane. तो आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। One phenyl three bromo propane. Please note down करो, प्लीज नोट डाउन करो इसे। Answer should be one phenyl three bromo propane. बढ़ जाएं आगे, बढ़ जाएं आगे। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is correct statement of C two H five B R. आपको C two H five B R का करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। क्या बताना है? करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, ठीक है। It reacts with metallic sodium to give ethane. चलो देखते हैं, अगर मेरे पास C two H five B R है, मेटालिक सोडियम से रिएक्शन करा, कैसे करता है, कौन सी रिएक्शन होती है, कौन सी रिएक्शन होती है, वुड्स रिएक्शन होती है, और क्या बनेगा, क्या बनेगा, C two H five, C two H five, C two H five plus two N A B R, two N A B R, sir butane बनेगा। क्या बनेगा? ब्यूटेन, ना कि, ना कि ईथेन। गलत हो गया स्टेटमेंट, चलो, इट गिव्स नाइट्रोइथेन। ये अगर C two H five B R है मेरा, C two H five B R है, ठीक है, it gives nitroethane on heating with aqueous AgNO2। AgNO2 से मैंने रिएक्शन कराई, AgNO2 aqueous से मैंने रिएक्शन कराई, ठीक है, AgNO2 aqueous से मैंने रिएक्शन कराई और हीट दे दिया तो मुझे क्या देगा, ये क्या देगा, C two H five N O two, C two H five N O two देगा, नाइट्रोइथेन देगा। क्या देगा, नाइट्रोइथेन, बिल्कुल सही है, नाइट्रोइथेन देगा, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, तो आंसर बी सही है, आंसर बी सही है। चलो, it gives C two H five O H on boiling with alcoholic potash, alcoholic potash नहीं, एक्वस पोटाश के साथ। It gives C two H five O H on boiling with aqueous potash, ठीक है, ये स्टेटमेंट गलत हो गया। और it forms gives C two H five O H on boiling with, नहीं, ये नहीं हो सकता। और लास्ट क्या दिया, it forms di, di ethyl thio ether on heating with alcoholic K S H, नहीं, आंसर बी अपना सही है। आ जाइए, जो दिया था मैंने पहले ही कर दिया आपको, जब आंसर मिल चुका है। क्लियर है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, covalency of nitrogen is restricted to. अगर मैं नाइट्रोजन की बात करूं, नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है one S two, two S two, two P three, two D orbital absent होता है, टू डी ऑर्बिटल एब्सेंट होता है। वैलेंस शेल की बात करूं तो ये टू एस और ये टू पी, ये टू एस और ये टू पी, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉन, टोटल कितने ऑर्बिटल अवेलेबल हैं वैलेंस शेल में? टोटल चार ऑर्बिटल अवेलेबल हैं, टोटल चार ऑर्बिटल अवेलेबल हैं, एक एस और तीन पी, तीन पी। तो मैक्सिमम कोवैलेंसी इसकी कितनी होगी? मैक्सिमम कोवैलेंसी कितनी होगी इसकी? मैक्सिमम कोवैलेंसी इसकी होगी, मैक्सिमम कोवैलेंसी इसकी होगी फोर। तो इसकी मैक्सिमम कोवैलेंसी कितनी होती है? फोर। जैसे मैंने आपको बताया था N H four positive ion में इसकी मैक्सिमम कोवैलेंसी फोर होगी, एन टू ओ फाइव में इसकी फोर होगी। कुछ भी पूछ ले, नाइट्रोजन की मैक्सिमम कोवैलेंसी फोर लगा देना, ग्रुप के पहले मेंबर की मैक्सिमम कोवैलेंसी फोर लगा देना, पी ब्लॉक के एलिमेंट की बात करेगा तो। चलो ग्रुप के पहले मेंबर की मैक्सिमम कोवैलेंसी फोर लगा देना। बढ़े आगे, बढ़े आगे। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है solubility of a gas in liquid. जो सॉल्युबिलिटी होती है गैस की किसी लिक्विड में decrease with rise in temperature, decrease with rise in temperature because dissociation is an, dissociation कैसी प्रोसेस है? डिसोसिएशन कैसी प्रोसेस है? एंडोथर्मिक एंड रिवर्सिबल नहीं। कैसी प्रोसेस है? Exothermic and reversible, yes. Dissociation कैसी प्रोसेस है? ये है एक्सोथर्मिक एंड रिवर्सिबल प्रोसेस है। तो solubility of gases in liquid decrease with rise in temperature, क्यों? क्योंकि ये कैसी प्रोसेस है? एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, हीट बाहर निकलेगी एंड रिवर्सिबल प्रोसेस है। प्लीज इतना नोट डाउन करो, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलिए इजी क्वेश्चन है, समझ आ गया। Solubility of gas in liquid decrease with rise in temperature because resolution is an कैसी प्रोसेस है डिसोल्यूशन, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है डिसोल्यूशन, और कैसी है रिवर्सिबल प्रोसेस भी है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। All element of group 15 show allotropy, as it is question 100 MCQ की सीरीज में अपन ने करा है, एज इट इज क्वेश्चन, कोई क्वेश्चन लगभग बाहर का नहीं है जो चैप्टर हमने कर दिए हैं कि all element of group 15 show allotropy except, कौन एलोट्रॉपी शो नहीं करता? कभी भी याद रखना नाइट्रोजन एलोट्रॉपी शो नहीं करता है, नाइट्रोजन एलोट्रॉपी शो नहीं करता है, ठीक है। ग्रुप 16 में सारे एलोट्रॉपी शो करते हैं। कमेंट सेक्शन में बताना ऑक्सीजन का एलोट्रॉप क्या बताया था मैंने, आप लोगों को कमेंट सेक्शन में इतना बताना है, और जितनी आप मेहनत करेंगे उतनी मैं मेहनत करूंगा। कमेंट सेक्शन में इतना बताना है ऑक्सीजन का एलोट्रॉप क्या है। चलो next question, which of the following is a polysaccharide? Polysaccharide कौन है? ठीक है, ग्लूकोज मोनोसैकेराइड है, माल्टोज नहीं है पॉलीसैकेराइड, माल्टोज, ठीक है। Glycogen is a polysaccharide. Glycogen क्या है? पॉलीसैकेराइड है। तो which is polysaccharide? Glycogen is a polysaccharide, maltose disaccharide, ठीक है, लैक्टोज डाइसैकेराइड, ठीक है। तो which is polysaccharide? Glycogen is a polysaccharide, ठीक है। चलो next, substance having the lowest boiling point, किसका लोएस्ट बॉइलिंग पॉइंट पाया जाता है? Hydrogen, oxygen, nitrogen, helium. Helium जो कि एक क्या है अपनी, क्या है अपनी एक नोबल गैस है, इसका बॉइलिंग पॉइंट कैसा पाया जाता है? हीलियम का लोएस्ट पाया जाता है, एज इट इज दिया हुआ है अपने किसमें, एनसीईआरटी से। तो which one having the lowest boiling point? Helium having the lowest boiling point, क्योंकि इसमें पाया जाने वाला वॉन्डरवॉल फोर्स कैसा होता है? काफी ज्यादा वीक होता है। तो which one of the following has lowest boiling point? Helium. Answer क्या है? हीलियम। चलो next question, lower molecular mass alcohols, lower molecular mass वाले अल्कोहल, ठीक है, सुनना, मिसिबल इन वाटर, अभी मैंने बताया miscible in water in limited, miscible in limited amount of water नहीं, miscible in excess of water नहीं, miscible in water in all proportion. जितने भी लोअर अल्कोहल होते हैं, अरे आपने देखा होगा ना, आ, अपन जाते हैं शॉप पे, वाइन शॉप पे, अपन इथाइल अल्कोहल लेके आते हैं, पानी में मिलाते हैं, मिल जाती है ना। तो miscible in water in all proportion, हम किसकी बात कर रहे हैं? लोअर अल्कोहल। लोअर अल्कोहल सारे प्रपोर्शन में पानी में मिक्स हो जाते हैं, तो miscible in water in all proportion. तो आंसर शुड बी सी। बहुत सिंपल क्वेश्चन दिया है इन्होंने सैंपल पेपर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, maximum oxidation state exhibited by chlorine. Maximum oxidation state chlorine कितनी दिखाएगा? अगर आपको पता हो क्लोरीन एटॉमिक नंबर कितना होता है, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 17 होता है। आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करो, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. चलो मैंने लिख दिया 3, ये यहाँ पे 2 इलेक्ट्रॉन और ये टोटल 5 इलेक्ट्रॉन, टोटल ये कितने, 5 इलेक्ट्रॉन।
ये टोटल कितने, एक दो तीन चार और ये पांच एल है, और थ्री डी ऑर्बिटल खाली है, थ्री डी ऑर्बिटल खाली है। इस स्टेट में इधर ध्यान दीजिएगा, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है। इस स्टेट में आप देखेंगे प्लस वन दिखाएगा। अब फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में इसको ले गए, ये उठ के कहां आ गया, यहां आ गया, तो क्या दिखा आपको, ये दिखा, देखते चलना, बस देखते चलना, मैक्सिमम पूछा है ना, यहां दो, ये एक्साइट हो चुका, ये सिंगल, ये सिंगल, सिंगल पसंद। अब ये आ गया, ये आ गया, ये कितनी देखने मिल रही है, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट देखने मिल रही है। चलो अगला सेकंड एक्साइटेड स्टेट में ले गए, सेकंड एक्साइटेड स्टेट में ले गए, इसको ले गए अपन यहाँ पे। अब कौन सी देखने मिल रही है, अब कौन सी देखने मिल रही है आपको, अब कौन सी देखने मिल रही है, वन टू थ्री, और यहाँ दो आ गए हैं, यहाँ दो आ गए हैं, प्लस फाइव देखने मिल रही है। इसको एक और एक्साइट करें अपन ने, थर्ड एक्साइटेड स्टेट में ले गए, थर्ड एक्साइटेड स्टेट में ले गए। चल बेटा तू यहाँ जा, आपको कौन सी देखने मिलेगी, ये एक आ गया, ये एक आ गया, ये एक आ गया, ये एक आ गया, और ये यहाँ पे तीन देखने मिल गए। तो आपको देखने मिलेगी प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट। कौन सी देखने मिलेगी, प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट। तो the maximum oxidation state exhibited by the chlorine is plus seven. क्यों? क्योंकि भैया इसके पास डी ऑर्बिटल अवेलेबल है, अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट को ये प्लस सेवन तक पहुंचा सकता है। आइए, इजी है, प्रैक्टिस करोगे सब बनेगा, प्रैक्टिस करोगे सब बनेगा। चलो next question, next question, in which of the following cases, किस केसेस में blood cell will shrink, blood, अ, जो, अ, सेल होती है आरबीसी वो श्रिंक कर जाएगी। चलो ये आरबीसी है मान लीजिए, ठीक है। व्हेन प्लेस्ड इन वाटर, जब इसको पानी में रखा जाए, जब इसको पानी में रख दिया, मान लीजिए इसको अपन ने पानी में रख दिया, जब इसको अपन ने पानी में रख दिया, ठीक है, कंटेनिंग मोर देन 0.9%, अगर इसको, ये आइसोटोनिक होती है पानी के साथ 0.9% मास बाय वॉल्यूम में, लेकिन आपने पानी का कंसंट्रेशन कितना रख दिया, 0.9% से, 0.9% से ज्यादा, ज्यादा, बाहर कंसंट्रेशन ज्यादा है, बाहर कंसंट्रेशन ज्यादा है, बाहर कैसा है, कंसंट्रेशन ज्यादा है, और अंदर कंसंट्रेशन कैसा है, अंदर कंसंट्रेशन कैसा है, कम है, अंदर कंसंट्रेशन कैसा है, कम है। लेकिन अगर आप देखेंगे अंदर सॉल्वेंट मॉलिक्यूल ज्यादा है, अंदर सॉल्वेंट मॉलिक्यूल ज्यादा होंगे, अगर अंदर कंसंट्रेशन सॉल्यूट का कम है तो सॉल्वेंट ज्यादा होंगे। सो, समझना, बाहर कंसंट्रेशन ज्यादा हो गया, ठीक है, किसका, सॉल्यूट का, ठीक है, 0.9%, लेकिन अंदर कंसंट्रेशन कम हो गया किसका, सॉल्यूट का, लेकिन सॉल्वेंट का कंसंट्रेशन ज्यादा है। तो सॉल्वेंट मॉलिक्यूल अपने हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाएँगे, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल अपने हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाएँगे, कौन, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल, और ये धीरे धीरे पिचकने लगेगी, पिचकने लगेगी, पिचकने लगेगी, श्रिंक होती जाएगी। तो in which of the following case blood cell will shrink, अगर इसे प्लेस कर दिया जाए किसमें, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में प्लेस कर दिया जाए, या मोर देन 0.9% सॉल्यूशन है, तो उसमें अगर अपन इसे रख देंगे तो ये श्रिंक कर जाएगी, और आंसर होगा ए। आंसर क्या होगा, ए होगा। क्लियर है? जब इसको पानी में रखा जाए जिसका कंसंट्रेशन 0.9% मास बाय वॉल्यूम से ज्यादा है तो ये श्रिंक कर जाएगी, तो ये श्रिंक कर जाएगी। बढ़ाता हूं कहानी को आगे, बढ़ाता हूं कहानी को आगे। चलिए अगली कहानी है मेरी, सेक्शन ए खत्म, सेक्शन बी की कहानी है। This section consist of a 24 multiple choice question. इसमें 24 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है with overall choice of attempt any 20। आपको एनी 20 कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। अगर आपने 20 से ज्यादा अटेम्प्ट कर दिए हैं तो पहले के 20 ही मान्य होंगे, वरना आपकी मान्यता खत्म कर दी जाएगी, फिर कोई मतलब नहीं है आप कितने ही करते रहो। तो कोई भी 20 करना, लेकिन अच्छे से करना, 20 से ज्यादा मत करना, नहीं तो इनिशियल के 20 ही मान्य होंगे। चलो, हाउ मच पूछ रहा है, how much ethyl alcohol must be added in 1 litre, 1 litre of water so that, so that solution will freeze at minus 14 degree Celsius. और KF के बारे में बात की जा रही है, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट आपको दिया हुआ है या मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट आपको दिया हुआ है। तो हमें पता था कि भैया del TF depression in freezing point क्या होता है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, del TF is equal to K F into M, ये हमें पता है, के एफ इंटू एम हमें पता है। डेल टी एफ क्या होता था, डेल टी एफ जब आप कोई सॉल्यूट मिलाते हो, जब कोई आप सॉल्यूट मिलाते हो, जैसे how much ethyl alcohol must be added कि उसका फ्रीजिंग पॉइंट माइनस फोर्टीन हो जाए, आपने इथाइल अल्कोहल को मिलाया पानी में तो फ्रीजिंग पॉइंट में डिप्रेशन देखने मिलेगा। क्या होता है फ्रीजिंग पॉइंट में depression, T naught F minus T F, पहले टी नॉट एफ था, अब क्या हो गया, टी एफ हो गया, is equal to K F. M क्या होता है, number of moles of solute upon weight of solvent in gram, तो ऊपर 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब एक लीटर वाटर है, एक लीटर वाटर है, एक लीटर वाटर का मास कितना होगा बेटा, 1000 ग्राम होगा। कितना होगा, 1000 ग्राम होगा। तो T naught F, T naught F पानी के लिए कितना होता है, जीरो। और टी एफ क्या बोल रहा है, पानी फ्रीज हो रहा है, सॉल्यूशन फ्रीज हो रहा है। टी एफ क्या है, टी नॉट एफ क्या है, freezing point of pure water, of pure water और टीएफ क्या है? टीएफ क्या है? Freezing point of solution, of solution. अगर ऐसी कहानी है तो समझिएगा, अगर ऐसी कहानी है तो समझिएगा। यहां पे लिख दिया आपने minus fourteen is equal to K F कितना दिया है one point eight six into number of moles आपको पता करना है, हाउ मच मोल में निकालना है, नंबर ऑफ मोल आपको पता करने हैं, ठीक है। अब आपको पता है कि वन लीटर का मास आपने मान लिया कितना, थाउजेंड ग्राम, और ग्राम माना तो ऊपर भी थाउजेंड, थाउजेंड से थाउजेंड कट गया, ये हो गया minus minus plus fourteen divide by one point eight six, one point eight six is equal to number of moles, तो one point eight six divide by fourteen. चलो चेक कर लेते हैं, कैलकुलेटर का यूज करके चेक कर देते हैं इसको, समझिएगा। वन फोर्टीन को अपन ने डिवाइड कर दिया, करीब सेवन पॉइंट फाइव समथिंग आएगा, फिर भी देख लेते हैं। Fourteen divide by one point eight six, this is seven point five two, तो दिस नंबर ऑफ मोल्स कितना आया अपना सेवन पॉइंट फाइव, सेवन पॉइंट फाइव। तो answer should be A. Answer क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए। जल्दी आइए, आंसर क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए। क्लियर है? क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने को दिया हुआ है विच रिएजेंट आर रिक्वायर, कौन सा रिएजेंट रिक्वायर होगा फॉर वन स्टेप कन्वर्जन। आपको एक स्टेप में कन्वर्जन करना है, किसका, किसका कन्वर्जन करना है? क्लोरोबेंजीन, ठीक है, टू टोलुइन, इसको कन्वर्ट करना है टोलुइन। इसके लिए हम किसका यूज करेंगे? क्लोरोबेंजीन को कन्वर्ट करना है टोलुइन में, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, अगर ऐसी रिएक्शन है, अगर ऐसी रिएक्शन है तो मैं इसे, अगर मैं ये कह दूं कि अगर क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन में, सॉरी, हाँ, क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन में किसके साथ, किसके साथ कर दूं, सोडियम के साथ, ये मिथाइल क्लोराइड के साथ कर दूं। ध्यान दीजिएगा, अगर C H three C L के साथ करूंगा, C H three C L के साथ करूंगा A L C L three की प्रेजेंस में, ये तो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन होती है, ये तो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन होती है। लेकिन इसकी बात करें, इसकी बात करें, देखना देखना, मैंने इसकी रिएक्शन कर दी सोडियम के साथ C H three C L और ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, तो आपको दिख रहा है, आपको दिख रहा है क्या बनता हुआ, क्या बनता हुआ सिंगल स्टेप में आपको दिख रहा है टोलुइन बनता हुआ, टोलुइन बनता हुआ। तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा बी, आंसर होगा बी। इसे नाम दिया जाता है Wurtz Fittig reaction. Fittig reaction में एरोमेटिक लेते हैं, वुड्स रिएक्शन में एलिफेटिक लेते हैं, दोनों को मिक्स कर दिया तो इसे नाम दिया जाता है Wurtz Fittig reaction. Answer should be B. एक स्टेप में आप टोलुइन बना लेंगे, एक स्टेप में आप टोलुइन बना लेंगे। क्लियर है?
ये NaNO2 plus HCl zero से 5 डिग्री सेल्सियस पे एनिलीन की रिएक्शन करते हैं तो बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड मिलता है, डाइएजोटाइजिंग मिक्सचर कहते हैं इसे। आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। क्या होना चाहिए? बी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। नेक्स्ट है अपना ऑन पार्शियल हाइड्रोलिसिस। आप पार्शियल हाइड्रोलिसिस करेंगे किसका? F E X E F six का, आपको क्या मिलेगा जब आप एक्स ई एफ सिक्स का हाइड्रोलिसिस करेंगे? ठीक है, एक्स ई एफ सिक्स का हाइड्रोलिसिस करेंगे तो आपको क्या मिला, समझना। आपको मिला सबसे पहले एक्स ई एफ ओ, ये निकल गया, हम्म, X, two H F, two H F और क्या बन गया X C O F four, X C O F four, ठीक है। और अगर आपने फिर से हाइड्रोलिसिस करा, पार्शियल हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं आप, ठीक है, और क्या मिलेगा आपको? आपको मिलेगा X C, X E O two F two और क्या मिल गया फोर एच एफ। तो क्या क्या मिल रहा है ध्यान दीजिए। एक्स सी ओ थ्री मिल रहा है, नहीं sir. X C O two F two, X C O two F नहीं sir. X C O F four और एच टू नहीं सर। क्या मिल रहा है? X C O two F two और फोर एच एफ। तो आंसर क्या होना चाहिए? डी होना चाहिए। This is very important for NEET also. NEET में पूछा गया क्वेश्चन है और जेई मेंस में, जेई मेंस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्या है नीट और जेई मेंस? आप आज जो पढ़ रहे हैं ट्वेल्थ में एनसीईआरटी, इसी का ही तो एक्सप्लेनेशन है नीट और जेई। जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं भैया, मैं आपको बता दूं एनसीईआरटी घोट डालो, वही आपका सब कुछ है। च-, चाहे आप, अ, मैथ्स की बात करें, बायो की बात करें, इन सब चीजों में आपको एनसीईआरटी के अराउंड, और Chemistry की मैं अपने सब्जेक्ट की बात करूं, एनसीईआरटी बेस्ड पेपर आता है टिपिकली। क्लियर है? चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं। Which, uh, one of the following statement, कौन सी ऐसी स्टेटमेंट है जो करेक्ट है अबाउट सुक्रोज? सुक्रोज के बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? सुक्रोज क्या होता है? C twelve H twenty two O eleven. Sucrose क्या होता है? C twelve H twenty two O eleven. इसके बारे में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये पूछ रहा है। It can reduce Tollens reagent, however it can not reduce Fehling reagent. गलत स्टेटमेंट है, गलत स्टेटमेंट है। It undergo mutarotation like glucose and fructose, नहीं, म्यूटारोटेशन नहीं दिखाता, ठीक है। चलो, it undergo inversion in the configuration of hydrolysis, yes, ये क्या दिखाता है? हाइड्रोलिसिस पे, हाइड्रोलिसिस पे क्या दिखाता है? हम्म, हम्म, आपने इसका हाइड्रोलिसिस करा तो आपको क्या मिलेगा? एन ग्लूकोज मिलेगा और आपको क्या मिलेगा? एन फ्रक्टोज मिलेगा, एन फ्रक्टोज मिलेगा, एन ग्लूकोज मिलेगा और एन फ्रक्टोज मिलेगा। और इसे हम कहते हैं इन्वर्जन होना। तो it undergo inversion in the configuration of, uh, on hydrolysis. तो आंसर क्या होना चाहिए? सी होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सी होना चाहिए। It undergo inversion in the configuration on hydrolysis. Clear है?
इन्वर्ट शुगर कहते हैं इन्हें, ठीक है। चलो आगे बढ़ाते हैं कहानी। Phenol does not undergo nucleophilic substitution reaction. Nucleophilic substitution, ये फिनॉल है, ये OH है, ठीक है। क्या होता है, ये अपना लोन पेयर इधर डोनेट करता है और, और यहां partial double bond character develop हो जाता है। क्या डेवलप हो जाता है? Partial double bond character develop हो जाता है। Partial double bond character develop होने की वजह से आप ये जो OH को निकाल के, OH को निकाल के, ठीक है, OH को निकालने की कोशिश कर रहे थे, अब आप नहीं निकाल सकते हैं। तो phenol does not undergo nucleophilic substitution, ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं देता है। क्यों? एसिडिक नेचर ऑफ फिनॉल नहीं, partial double bond character develop हो जाएगा C और OH बॉन्ड के बीच में, या partial double bond character develop हो जाएगा C और C बॉन्ड के बीच में। C और OH बॉन्ड के बीच में partial double bond character develop हुआ है, दैट्स वाई, दैट्स वाई ये सिंगल बॉन्ड की तुलना में काफी ज्यादा स्ट्रांग हो गया और ये क्या नहीं दिखाएगा, अपना न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं दिखाएगा। तो आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। बोलो क्लियर है? यस सर क्लियर है। बढ़े आगे। यस सर बढ़ जाओ, यस सर बढ़ जाओ। चलो next question, which of the following has highest ionization energy. आपकी हाईएस्ट आयोनाइजेशन एनर्जी किसकी होगी? चलो देखते हैं। आपको एक चीज पता होनी चाहिए आयोनाइजेशन एनर्जी के बारे में, ग्रुप में जैसे जैसे नीचे जाते हैं आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती है, घटती जाती है, घटती जाती है। और पीरियड में अलोंग द पीरियड जाते हैं, पीरियड में अलोंग द पीरियड जाते हैं तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ने की वजह से आयोनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज होती जाती है। एक्सेप्शन तो फिर हर जगह देखने मिलते हैं। आपसे पूछ रहा है किसकी आयोनाइजेशन एनर्जी हाईएस्ट है। चलो नाइट्रोजन दिया हुआ है, फास्फोरस दिया है, एक ग्रुप के हैं, दूसरा है ऑक्सीजन और सल्फर दूसरे ग्रुप के हैं। आप खुद ही बताइए नाइट्रोजन से फास्फोरस की कैसी होगी, कम होगी। अब नाइट्रोजन से ऑक्सीजन की कैसी होगी, अब बताइए। अब लेकिन नाइट्रोजन को आप देखेंगे one S two, two S two, two P three electronic configuration होता है, और ऑक्सीजन का क्या होता है, two S two, two P four होता है, ठीक है। अब ऑक्सीजन से सल्फर की तो कम होना ही होना है, नीचे जाने पे घटती है, नाइट्रोजन से फास्फोरस की कम होना ही होना है, ठीक है। लेकिन अब मैंने कहा कि लेफ्ट से राइट जाने पे तो बढ़नी चाहिए, ऑक्सीजन की ज्यादा होनी चाहिए थी, लेकिन हुआ क्या, हुआ क्या, ये हाफ फिल्ड है। कौन हाफ फिल्ड है? नाइट्रोजन में ये हाफ फिल्ड ऑर्बिटल है जो कि एक्स्ट्रा स्टेबल होता है, जो कि एक्स्ट्रा स्टेबल होता है अपनी सिमेट्री की वजह से, और इस वजह से नाइट्रोजन की ज्यादा देखने मिलती है। तो आंसर क्या होगा, which one of the following has highest ionization enthalpy? Answer होगा नाइट्रोजन। आंसर क्या होगा? नाइट्रोजन। आंसर क्या होगा? नाइट्रोजन। किसकी हाईएस्ट आयोनाइजेशन एंथैल्पी देखने मिलेगी आपको? देखने मिलेगी नाइट्रोजन की। चलो आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं कहानी को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, आ metal M ion, आ metal M ion, आ metal M ion form CCP unit cell. अगर एम आयन बना रहे हैं सीसीपी यूनिट सेल या एफसीसी यूनिट सेल, एक ही कहानी है, क्यूबिक क्लोज पैक्ड या, आ, या, आ, face centred cubic close packed, ठीक है। इसमें पैकिंग फ्रैक्शन 74% देखने मिलता है, इसीलिए इसे सीसीपी या एफसीसी नाम दिया गया, ठीक है। अगर ये बना रहा है तो नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम कितने होंगे? 4 होंगे, 4 होंगे। नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम कितने होंगे? 4 होंगे। कैसा आया? इस केस में अगर मैं एफसीसी देखूं तो ये एफसीसी होता है मेरा, एटम कॉर्नर कॉर्नर पे होंगे और फेस सेंटर है तो नीचे, उन, ऊपर वाली फेस, नीचे वाली फेस, अगल वाली फेस, बगल वाली फेस, सामने वाली फेस, पीछे वाली फेस, इस पे होंगे। कॉर्नर वाले एटम पूरा का पूरा कंट्रीब्यूट नहीं करते, वन बाय एट का कंट्रीब्यूशन होता है इस यूनिट सेल में। ऐसे 8 कॉर्नर हैं और फेस 6 हैं, अगल बगल ऊपर नीचे आगे पीछे 6 फेस हैं और फेस का कंट्रीब्यूशन वन बाय टू होता है एटम का। तो ये आया वन प्लस थ्री कितना 4। याद रखने का तरीका बताया है मैंने, एफ सी सी में एफ पकड़ लेना 4 या सी सी पी बोल देना इसे 4। तो जेड कितना आ गया इसका 4। अगर जेड 4 आ गया मतलब आपको पता चल गया एम तो 4 है, एम तो 4 है, लेकिन अब आपकी ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितनी देखने मिली 4, और टेट्राहेड्रल वॉइड आपको कितनी देखने मिली, टेट्राहेड्रल वॉइड दुगनी देखने मिली, वो देखने मिली 8। कितनी देखने मिली 8। अब आपको बताना है ऑक्साइड आयन कहां कहां पाया जा रहा है। अब आपको बताना है ऑक्साइड आयन कहां कहां पाया जा रहा है। तो लॉजिक समझना, ऑक्साइड आयन कहां कहां पाया जा रहा है, one half of the octahedral void में, one half of the octahedral void, one half of the octahedral void में, और कहां पाया जा रहा है one half of the tetrahedral void में, one half of the tetrahedral void में। तो कितना आया, ये आया 2 प्लस ये कितना आया 4, ये हो गया टोटल 6। मतलब मेटल आयन है 4 और ऑक्साइड आयन है 6। आपका जनरल फॉर्मूला हुआ M four O six. Simplest करने के लिए मैंने दो दो से मल्टीप्लाई करा तो ये हो गया मेरा कितना M two O three. It should be my answer M two O three. तो my answer would be D, my answer would be D. Simple question है ना, सारे क्वेश्चन क्या मैंने कराए थे ना इसी वैरायटी के। अगर जो बच्चा मुझे कॉन्स्टेंटली फॉलो कर रहा है वो तहलका मचा देगा। मैं पहले ही बोल रहा हूं स्कूल एग्जाम ठीक है, उसमें तो मचाओगे ही मचाओगे, नीट और जेई मेंस में भी आप तहलका मचा देंगे, ये मेरी गारंटी है, एज इट इज क्वेश्चन। क्योंकि हमेशा एक चीज याद रखना, क्वेश्चन का पैटर्न पकड़ना मुझे पसंद है, हमेशा पैटर्न फॉलो करना पसंद है, मैं उस पैटर्न के अकॉर्डिंग चलता हूं। हर चीज Magnet Brains में हमारा एक ही मोटिव रहता है, हम पैटर्न पकड़ें, सब चीजें होती हैं। जल्दी आइए, बढ़े आगे, चलो नेक्स्ट है मेरा द रिएक्शन ऑफ टोलुइन। आपने रिएक्शन करी टोलुइन की, मेरे पास जो है वो मैं लिखता चलूंगा। रिएक्शन ऑफ टोलुइन किसके साथ रिएक्शन करी? क्लोरीन के साथ। क्लोरीन के साथ किसकी प्रेजेंस में करी? FeCl3 की प्रेजेंस में करी, किसी लुईस एसिड की प्रेजेंस में। क्या होगी कहानी? जब FeCl3 chlorine के साथ रिएक्शन करता है, क्लोरीन के साथ रिएक्शन करता है तो इसको अपनी तरफ खींच लेगा और क्या बना लेगा? क्लोरोनियम आयन। ये इलेक्ट्रोफाइल होगी अपनी, ये इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगी इस पे। कहां कहां अटैक करेगी, कहां कहां अटैक करेगी? आपकी ऑर्थो और पैरा। ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होता, सॉरी ये इलेक्ट्रॉन प्लस आई शो करता है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होता है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है मतलब बेंजीन रिंग को एक्टिवेट करेगा, ये ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग होगा, ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग। तो आपको क्या मिला, आपको क्या देखने मिला? ये सी एच थ्री ऑर्थो पे लगा chloronium ion, electrophilic aromatic substitution, और दूसरा पैरा पे आपको देखने मिला, पैरा पे आपको देखने मिला, पैरा पे आपको देखने मिला क्या? ये, अ, क्लोरोनियम आयन। तो आपका एक्स क्या बोल रहा है, एक्स क्या बना? गिव एक्स, बेंजाइल क्लोराइड नहीं, मेटाक्लोरोटोलुइन नहीं, ऑर्थो एंड पैराक्लोरोटोलुइन, ऑर्थोक्लोरोटोलुइन और पैराक्लोरोटोलुइन। ये है आपका ऑर्थो पे क्लोरो लगा है तो दिस इज ऑर्थोक्लोरोटोलुइन, और यहां पैरा पे लगा है तो इसे नाम देंगे पैराक्लोरोटोलुइन, पैराक्लोरोटोलुइन। ठीक है सर, हमें ये देखने मिल गया ऑर्थोक्लोरोटोलुइन, पैराक्लोरोटोलुइन। अब क्या बोल रहा है? X, uh, give X while the toluene with chlorine in presence of light. अब इसी टोलुइन की रिएक्शन मैंने, हाँ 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 मेरी टोलुइन, हाँ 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 ये मेरी टोलुइन की रिएक्शन अगर मैंने, अगर मैंने कर दी क्लोरीन के साथ, यही क्लोरीन के साथ कर रहा हूं मैं। अब मैंने कोई Lewis acid FeCl3, AlCl3, iron नहीं लिया, मैंने ले लिया लाइट, लाइट, लाइट ले ली, मतलब ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म हो गई। अब ये इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन नहीं होगा, ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को फॉलो करेगा, और फ्री रेडिकल को मैकेनिज्म को फॉलो करेगा तो पहले स्टेप में H और ये Cl निकला, HCl निकला, होमोलिटिक फिजन होगा। पूरी मैकेनिज्म नहीं बता रहा मैं, देखो आपको मिला सबसे पहले CHHCl, फिर क्लोरीन आएगा रिएक्शन करने, ये H और ये Cl निकला तो HCl आपका क्या बन गया, ये तब तक होती रहेगी जब तक H खत्म नहीं हो जाते, जब तक H खत्म नहीं हो जाते। फिर मैंने क्लोरीन के साथ रिएक्शन कर दी, मेरा ये वापस H आया, ये Cl, HCl निकल गया, और मुझे क्या मिल गया, मुझे क्या मिल गया, यहां मिल गया मुझे C, Cl, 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 trichloro Methyl trichloromethyl benzene. Answer मुझे मिल गया वाई वाला ये। तो मेरा एक्स क्या है, एक्स क्या है, ये मेरा एक्स है, वो मेरी एक्स है, ये मेरा एक्स है और ये मेरी वाई है। Y O Y, tell me Y. तो एक्स और वाई मिल गया, आंसर होगा सी, आंसर होगा सी। इजी क्वेश्चन है, मैकेनिज्म के थ्रू करना आसान लगेगा। इजी क्वेश्चन है, आसान है, इजी पीजी है। चलो जी, चलो जी, सारा एनसीईआरटी बेस्ड उसने दिया है, पूरा पैटर्न। आप पैटर्न को समझो और जो वर्ड कह रहा हूं उस हिसाब से एनालिसिस करो कि हाँ हमारे सर ने हमें क्या-क्या बताया, क्वेश्चन पेपर कैसे आने वाला है, सीबीएसई के सैंपल पेपर को सॉल्व करना है तो कैसे होगा सॉल्व। क्लियर है? चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है अपना ओजोन इज एन। ओजोन कैसा मॉलिक्यूल होता है? अगर आप ओजोन को देखोगे, नहीं ये ओजोन है। ओजोन में ऑक्सीजन कौन से ग्रुप का मेंबर है? 16 का। 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, ठीक है। यहां देखो 1 2 3 4 5 6। अब इसको देखो 1 2 3 4 5 6 7 8, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट। 1 2 3 4 5 6 7 8, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट। लेकिन इसको देखो 6 इलेक्ट्रॉन है, तो ये इसके साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना लिया, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना लिया, कभी उधर डबल बॉन्ड कभी इधर सिंगल बॉन्ड। सिमिलरली अब इसके भी ऑक्टेट कंप्लीट, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट, ठीक है। ये डोनर एटम हो गया, वही कोऑर्डिनेट बॉन्ड में एक डोनर एटम होता है, सारा डिटेल में बता चुका हूं। और इसके आउटर मोस्ट शेल में 6 इलेक्ट्रॉन है, ये एक्सेप्टर एटम हो गया। अब कभी इधर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना लिया, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। ये है इनके कंट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर या कैनोनिकल स्ट्रक्चर, कंट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर या कैनोनिकल स्ट्रक्चर। अब अगर मैं देखूं एक्चुअल स्ट्रक्चर ऐसा मिलेगा, एक्चुअल स्ट्रक्चर ऐसा मिलेगा, कभी सिंगल बॉन्ड कभी डबल बॉन्ड, कभी सिंगल बॉन्ड कभी डबल बॉन्ड। ये बॉन्ड एंगल देखने मिलेगा 117 degree. This is resonating hybrid, this is resonating hybrid. इसी का वास्तविक अस्तित्व होता है। ये तो आपके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर या कैनोनिकल स्ट्रक्चर, इनका वास्तविक अस्तित्व नहीं है। ये दोनों बॉन्ड लेंथ बराबर है। ओ ओ बॉन्ड लेंथ कैसी है, बोथ दोनों ओ बॉन्ड लेंथ कैसी है, इक्वल है। कैसी है, इक्वल है। कैसी है, इक्वल है। अगर इक्वल है तो देखते हैं लीनियर शेप होता है, नहीं होता। एंगुलर शेप होता है, होता है, लेकिन दोनों बॉन्ड लेंथ इक्वल होती है। क्या पूछा, ozone is an angular molecule, यहां आएगा एंगुलर, यहां आएगा एंगुलर मॉलिक्यूल, ठीक है। And, uh, the two O bond length in ozone are अब देखना है अपने को दोनों इक्वल होती हैं तो एंगुलर वाले ये तो कैंसिल हो गए, एंगुलर वाले दो हैं लेकिन इसमें बराबर नहीं दिखा रहा है, तो बॉन्ड लेंथ इसमें बराबर दिखा रहा है, मतलब एंगुलर होंगी और कितनी होंगी 128 पिकोमीटर और कितनी होंगी 128 पिकोमीटर, मतलब ये ओ ओ बॉन्ड लेंथ कितनी आती है आपकी 128 पिकोमीटर। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, प्लीज इसे नोट डाउन करो जल्दी से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर 35, वाटर रिटेंशन और पफिनेस। आपका जो वाटर रिटेंशन या पफिनेस देखने, देखने मिलती है due to high salt intake. आप हाई सॉल्ट इंटेक की वजह से वाटर रिटेंशन जो हो जाता है वो किस वजह से होता है, वो किस वजह से होता है बेटा? वो होता है डिफ्यूजन नहीं, वेपर प्रेशर नहीं, ऑस्मोसिस की वजह से। किसकी वजह से होता है? ऑस्मोसिस की वजह से, कि जो वाटर रिटेंशन होता है, वाटर मॉलिक्यूल अंदर आ जाते हैं किसी सेल के और आपको वाटर रिटेंशन या पफीनेस देखने मिलता है। हमेशा याद रखना ऑस्मोसिस में सॉल्वेंट मॉलिक्यूल का हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ ट्रांसफर होता है। चलो बढ़े आगे, बढ़े आगे, चलो नेक्स्ट है अपना in the following reaction identify A and B. अपने पास रिएक्शन दी हुई है, आएगी क्या यहाँ पे? चलो ट्राई करके देखते हैं। आपके पास ग्लूकोज दिया हुआ है, चलो ग्लूकोज दिया C six H twelve O six, मैंने लिखा C H two O H, C H O H ऐसे होल फोर, और इधर मैंने लिख दिया सी एच ओ। इसकी सबसे पहले आप रिएक्शन करा रहे हैं एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ। चलो करा दो। एसिटिक एनहाइड्राइड क्या होता है? C H three C O O C O C H three. चलो क्या ऐसे होगी रिएक्शन, चलो देखते हैं। देखना C H three C O O और ये एच निकल गया, ठीक है। यहां भी ऐसे चार मॉलिक्यूल से सी एच थ्री सी, इसके पांच ले लेते हैं, ये रिएक्शन नहीं करेगा, ये रिएक्शन नहीं करेगा। अल्कोहलिक मॉलिक्यूल रिएक्शन करके इधर आ गया सी एच टू ओ आ गया, ठीक है, और इधर बचा हुआ क्या है सी ओ सी एच थ्री आ गया, ठीक है। सिमिलरली यहां पे क्या है सी एच ओ आ गया और बचा हुआ सी ओ सी एच थ्री आ गया, सी ओ सी एच थ्री आ गया, ऐसे चार मॉलिक्यूल आ गए, ऐसे चार मॉलिक्यूल आ गए, ठीक है, और इधर आपका आ गया सी एच ओ, ठीक है। दूसरी चीज कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड, जो कि एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, जो कि एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, तहलका मचा दूंगा, आग लगा दूंगा कहता है, क्या करेगा ये ग्लूकोज का मॉलिक्यूल मैंने लिया, ग्लूकोज का मॉलिक्यूल मैंने लिया, क्या है मेरा ग्लूकोज का molecule C H O, C H O H whole four, और इधर मेरा है सी एच टू ओ एच। जैसे ही कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड रिएक्शन करेगा, कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड रिएक्शन करेगा, ये ऊपर वाले इसका भी ऑक्सीडेशन कर देगा और नीचे वाले इसका भी ऑक्सीडेशन कर देगा। कहां पटकेगा इसको, कहां पटकेगा, तहलका मचा दूंगा, आग लगा दूंगा, इसको भी एसिड में ऑक्सीडेशन करके पटका। हमेशा एक चीज दिमाग में रखना कि हाइड्रोकार्बन का ऑक्सीडेशन होकर अल्कोहल मिलता है पहले स्टेप में, अल्कोहल का ऑक्सीडेशन होकर एल्डिहाइड कीटोन मिलता है, कीटोन का थोड़ा टफ होता है और एल्डिहाइड से आपको मिलता है एसिड। तो इसने पटका इसको सी ओ एच में, इधर आ गया C H O H whole four, C H O H whole four और इधर आ गया सी ओ O H, C O O H, इसे कहते हैं सैकेरिक एसिड। क्या कहते हैं? सैकेरिक एसिड, सैकेरिक एसिड। चलो अगर ऐसा है तो मेरे प्रोडक्ट चेक करो, प्रोडक्ट चेक करो, ए और बी, ए नहीं, ये नहीं हो सकता। ए क्या बना अपना, ए क्या बना सी ओ ओ एच, ये भी नहीं हो सकता। ए क्या बन रहा है अपना सी एच ओ, नहीं, सी एच ओ हाँ सही है, सी एच ओ सही है, C H O, C H O, C O C H three whole thrice नहीं, ये भी नहीं हो सकता। होल थ्राइज्ड कहां से होगा, होल फाइव होगा, ये भी नहीं हो सकता। अब लिखा है ऊपर है C H O, C H O सही है, C H O C O C H three whole four सही है, और C H two O C O C H three ये बिल्कुल सही दिख रहा है मुझे ए, और बी में सैकेरिक एसिड सही दिख रहा है, तो answer should be D. Answer क्या होना चाहिए, डी होना चाहिए। आंसर क्या होना चाहिए, डी होना चाहिए। प्लीज नोट डाउन करें इसे, प्लीज नोट डाउन करें इसे, प्लीज नोट डाउन करें इसे। चलो आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं कहानी को। लिखा अच्छे से लिख लो भैया, बायोमोलिक्यूल से बहुत क्वेश्चन पूछ रहा है, जल्दी से लाता हूं इसका वन, वन शॉट रिवीजन और क्या अपने हंड्रेड एमसीक्यू आपके टर्म वन से पहले सब कुछ दे दूंगा मैं। In lake test of aluminium plus three, aluminium plus three का जब अपन लेक टेस्ट, टेस्ट करते हैं तो ध्यान दीजिएगा इसमें हमेशा आपको फॉर्मेशन देखने मिलता है फ्लोटिंग लेक जैसा। ये किस वजह से होता है? एब्जॉर्प्शन कभी नहीं होता, एब्जॉर्प्शन कभी नहीं होता, एब्जॉर्प्शन कभी नहीं होता। एड्जॉर्प्शन किसका होता है? Adsorption of litmus by A L O H whole thrice. Answer होगा डी। किसका एड्जॉर्प्शन होता है लेक टेस्ट में? Adsorption of litmus by A L O H whole thrice. Please note down करो, लिटमस का एड्जॉर्प्शन होता है by A L O H whole thrice. Clear है? Adsorption of litmus by A L O H whole thrice. चलो आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं कहानी को। नेक्स्ट है a unit cell of NaCl। कोई यूनिट सेल है, Z formula units, oh sorry has four formula unit, Z कितना है? फोर है। एज लेंथ ए कितना दिया हुआ है? 0.50 नैनोमीटर है, नैनोमीटर है। इस नैनोमीटर को मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें? सेंटीमीटर में। तो मेरे पास होता है 0.50 इंटू टेन की पावर माइनस नाइन मीटर लिखते हैं, और सेंटीमीटर लिखेंगे तो 0.50 इंटू टेन की पावर माइनस सेवन सेंटीमीटर लिखेंगे, ठीक है। Calculate the density in, uh, density if molar mass of NaCl।
ए दिया हुआ है आपको, डेंसिटी कैलकुलेट करना है, डेंसिटी कैलकुलेट करना है। मोलर मास आपको NaCl का कितना दिया है, NaCl का कितना दिया है, 58.5 ग्राम पर मोल दिया हुआ है, ग्राम पर मोल दिया हुआ है। चलो कोई दिक्कत नहीं। डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, Z M upon A cube into N A, A cube into N A, Z M upon A cube into N A. Z कितना दिया है, 4 दिया हुआ है, एम कितना है, 58.5 है, 58.5 है। ए कितना दिया हुआ है अपने पास, 0.50 इंटू टेन की पावर माइनस सेवन का होल क्यूब, और एन ए एवोगैड्रो नंबर किसके बराबर होता है, 6.022 इंटू टेन की पावर 23, टेन की पावर 23। तो ये आ गया 6.022 इंटू टेन की पावर 23। जब आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा 3.1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। ये आंसर आएगा डेंसिटी का, ये आंसर आएगा डेंसिटी का, ठीक है। This would be the answer of density. आप कैलकुलेट करके देख लीजिएगा, आपका आंसर होगा सी, आपका आंसर होगा सी, ठीक है। टेन की पावर माइनस ट्वेंटी वन आ जाएगा और जीरो पॉइंट फाइव जीरो का होल क्यूब कर देना, होल क्यूब कर देना, आपको आंसर मिल जाएगा। डिवाइड करोगे, बहुत सिंपल कहानी है, कुछ भी रॉकेट साइंस नहीं है, कुछ भी रॉकेट साइंस नहीं है इसके पीछे। बढ़े आगे, बढ़ जाएं आगे, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका which one of the following are, which one of the following are correctly arranged on the basis of the property indicated. कौन सा करेक्टली अरेंज है? चलो, iodine, bromine, fluorine, chlorine, dissociation energy के बारे में बात कर रहा है। अगर आपने कोई बच्चा मुझे कॉन्स्टेंटली फॉलो कर रहा होगा उसे पता होगा मैंने एक शॉर्ट की सीरीज लाई है जिसमें मैंने आपको बता रहा था कि भैया आपको शॉर्ट ट्रिक कैसे याद करी जाए, जो भी एक्सेप्शन है, और उसको तो आप प्लीज फॉलो करना, प्लीज फॉलो करना, पूरी Chemistry का एक्सेप्शन वहां आपको देखने मिलेंगे। तो मैंने बताया था bond dissociation enthalpy of halogen, इसमें मैंने ऑर्डर आपको बताया था काला, ब्राह्मण, फटेहाल, आया। ये मैंने जिंगल बताई थी आपको। क्या बताई थी? काला, ब्राह्मण, फटेहाल, थोड़ी हिंदी अपनी, फटेहाल, आया। फ्लोरीन की बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी आपको ज्यादा देखने मिलती है। कैसी देखने मिलती है? ज्यादा देखने मिलती है। आ, एक मिनट, एक मिनट, उल्टा ऑर्डर लिख दिया इसको, ये कर दूं। Chlorine, bromine, fluorine, iodine. Fluorine की आपको कम देखने मिलती है। वजह क्या थी? वजह क्या थी? फ्लोरीन का साइज छोटा है, आ, जो 7 इलेक्ट्रॉन है, ग्रुप 17 का मेंबर है, 7 इलेक्ट्रॉन है, इस वजह से इसकी हाईएस्ट होनी चाहिए थी, होनी चाहिए थी, लेकिन ये यहां ना रह के ये इधर आ जाती है। वजह क्या थी? वजह क्या थी? फ्लोरीन का साइज छोटा है, आउटर मोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन है, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन बढ़ गया और इसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी आपको कम देखने मिली। याद करने का तरीका काला, ब्राह्मण, फटेहाल आए, क्लोरीन की सबसे ज्यादा, तो ये तो बिल्कुल गलत है। क्लोरीन फिर फ्लोरीन, फिर ब्रोमीन, फिर आयोडीन। गलत है, ऑर्डर गलत है। चलो अगला, increasing acidic order, increasing acidic order H2O से ज्यादा होता है H2SE, लेकिन H2O ज्यादा दे दिया, गलत। क्यों? क्योंकि अगर आप H2O है, H2S है, H2SE है, H2TE है, आप जैसे जैसे देखेंगे ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड लेंथ छोटी, सल्फर साइज बढ़ा तो बॉन्ड लेंथ बढ़ी, सेलेनियम का साइज और बढ़ा तो बॉन्ड लेंथ और बढ़ी, टेल्यूरियम का साइज और बढ़ा तो बॉन्ड लेंथ और बढ़ी, बॉन्ड लेंथ नीचे जाने पे बढ़ती जा रही है। तो जो आसानी से हाइड्रोजन आयन दे, जो आसानी से हाइड्रोजन आयन दे वो अच्छा एसिड। तो भैया आपका ये ऑर्डर होना चाहिए था इधर, ये गलत हो गया। नाउ इंक्रीजिंग ऑक्सीडेशन स्टेट, चलो अमोनिया में ऑक्सीडेशन स्टेट देखते हैं। नाइट्रोजन की, नाइट्रोजन को एक्स माना, हाइड्रोजन कितना होगा plus one into three is equal to zero, तो एक्स इज इक्वल टू कितना हो गया माइनस थ्री। चलो बिल्कुल सही है। एन टू ओ की बात करें, एन टू ओ में नाइट्रोजन को एक्स माना, ऐसे दो हैं, plus oxygen minus two is equal to zero, तो two x is equal to two, तो एक्स कितना हो गया प्लस वन। बिल्कुल सही जा रही है कहानी। इसमें कितनी देखने मिल गई अपने को, इसमें कितनी देखने मिल गई माइनस थ्री, इसमें कितनी देखने मिल गई अपने को plus one. N H two O H की बात करूं, N H two O H की बात करूं तो नाइट्रोजन को माना मैंने एक्स, ठीक है, हाइड्रोजन को माना मैंने plus one into two, plus oxygen को माना मैंने माइनस टू, प्लस हाइड्रोजन को माना मैंने plus one, plus one is equal to zero, तो एक्स कितना हो गया मेरा, एक्स कितना हो गया, ये गया उधर तो प्लस टू हो गया, और ये हो गया टू और थ्री माइनस थ्री, तो एक्स हो गया मेरा माइनस वन। गलत ऑर्डर आ गया, गलत ऑर्डर आ गया, इसमें प्लस फाइव देखने मिलेगी, गलत ऑर्डर देखने मिल गया, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। एन एच टू ओ एच में, एन एच टू ओ एच में minus plus two, plus two minus three, plus two minus three, गलत ऑर्डर हो गया। लास्ट है B I H three, S B H three, A S H three, P H three, N H three, increasing bond angle. अब आपको पता होना चाहिए एन एच थ्री में बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा होता है ना, फिर P H three, P H three में कम, नाइट्रोजन फॉस्फोरस आर्सेनिक में और कम, आर्सेनिक में और कम, नाइट्रोजन फॉस्फोरस आर्सेनिक, फिर एंटीमनी में और कम, एस बी एच थ्री में और कम, एस बी एच थ्री में और कम, और जस्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ B I H three में और कम। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ऑफ सेंट्रल एटम क्या होती जा रही है, electronegativity of central atom decrease होती जा रही है। तो सबसे ज्यादा N H three, P H three, S H three, S B H three, B I H three, ammonia, phosphine, arsine, stibine, bismuthine. Answer होगा डी। आंसर क्या होगा? डी। बिल्कुल सही है, जल्दी आइए, आंसर होगा डी, बिल्कुल आइए, आंसर होगा डी, बिल्कुल आइए यहां तक, आंसर होगा डी, बिल्कुल आइए यहां तक। ना रुकेंगे ना थमेंगे, बस करते चलेंगे, ना रुकेंगे ना थमेंगे, बस करते चलेंगे। चलो लिख लिया, नोट करा, नोट करा, यस सर। अगली कहानी मेरी जुबानी। नेक्स्ट है आपका what would be the reactant and reagent used to obtain two four dimethyl pentane three ol. आपके पास है two four dimethyl pentane three ol. चलो देखते हैं क्या होता है two four dimethyl pentane three ol.
टू पे भी मिथाइल, फोर पे भी methyl, two four dimethyl, two four dimethyl pentane, पांच कार्बन है, पांच कार्बन है, पेंटेन और three ol, three ol, pentane three ol. यहां पे भी क्या लगा रहेगा, यहां क्या लगा रहेगा, ऑल, सी एच ओ एच। तो अब देखिए one two three four five, two four dimethyl, this is my two four dimethyl, ठीक है। मेरा है पेंटेन, पेंटेन और मेरा सफिक्स किसका लगा, अल्कोहल का सफिक्स क्या होता है, थ्री पे लगा है ऑल। ये मेरा प्रोडक्ट है, ये मेरा क्या है, प्रोडक्ट है, ये मेरा प्रोडक्ट है। इसे मुझे बनाना है। इसके लिए रिएजेंट कौन कौन से यूज करेंगे, चलो मेरा दिया हुआ है प्रोप एन अल और प्रोपाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड, जो लिखा है मैं करता जाऊंगा। प्रोप एन अल, प्रोपेन अल क्या होता है, अल मतलब aldehyde, this is C H three C H two C H O, this is one two three prop ane और वन पे लगा है एल। क्या मैं सी एच ओ को ऐसा लिख सकता हूं? Yes sir, this is propanal. और किसकी रिएक्शन करी अपन ने, propyl magnesium bromide. Propyl magnesium bromide क्या होता है, C H three C H two C H two M G B R, ठीक है। मैग्नीशियम पे प्लस चार्ज है, इस पे माइनस और इस पे माइनस, ठीक है। अब क्या होगा, अब क्या होगा, ध्यान दीजिए, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा, निगेटिव इधर पॉजिटिव, ठीक है। अब ये वाला पार्ट इधर आया और ये वाला इधर गया। इसमें होती है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। क्या होती है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। चलो क्या बना, क्या बना आपका, C H three C H two, यहां पे आ गया सी, ओ पे लग गया M G B R, M G B R, और यहां पे लगा है एच और इधर आ गया आपका C H two C H two C H three. अगर मैं इसका हाइड्रोलिसिस भी कर दूं, हाइड्रोलिसिस भी कर दूं, हाइड्रोलिसिस भी कर दूं, हाइड्रोलिसिस भी कर दूं एच और ओ एच, तो मुझे प्रोडक्ट क्या मिलेगा, मुझे प्रोडक्ट क्या मिलेगा, C H three C H two, ठीक है, C H two C O H H C H two C H two C H three. क्या ये अपना प्रोडक्ट है? नहीं सर, ये गलत हो गया। चलो अगला है, पहला वाला गलत, पहला वाला गलत। चलो चौथे वाले को ट्राई करके देखते हैं, चौथे वाले को ट्राई करके देखते हैं। इतना उतारा, सब ट्राई करके देख लेते हैं, किसी से तो आंसर आएगा। चौथे वाले को ट्राई मारते हैं, टू मिथाइल प्रोपेनल, उतारा इसे, उतारा। चलो मिटा रहा हूं इसे, इसे मिटा रहा हूं मैं, है ना, इसे पहले मिटा रहा हूं।
अगला है मेरे पास टू मिथाइल प्रोपेनल। क्या है? टू पे लगा है मिथाइल, टू पे लगा है मिथाइल, टू पे लगा है मिथाइल, ये है लगा मिथाइल मेरा, टू पे लगा है मिथाइल और प्रोप एन अल, प्रोप तीन कार्बन है, दिस इज प्रोपेनल, ये है वन टू थ्री, टू पे लगा है मिथाइल तो this is two methyl prop ane और वन पे लगा है अल मतलब एल्डिहाइड। चलो और किसकी रिएक्शन हुई? Isopropyl magnesium iodide. Isopropyl magnesium iodide क्या होता है? ये आइसोप्रोपाइल है, isopropyl magnesium, isopropyl magnesium iodide, magnesium iodide, isopropyl, एक मिनट एक मिनट, ये C H three, magnesium iodide, magnesium iodide, isopropyl magnesium iodide, this is isopropyl magnesium iodide. अब क्या हुआ, अब क्या हुआ, सेम वही कहानी, यहां निगेटिव, यहां पे पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। अब तुम भैया पॉजिटिव वाले हो, तुम कहां अटैक मारोगे, यहां मारोगे, और ये निगेटिव वाला तुम अटैक मारोगे यहां। प्रोडक्ट क्या बना अपना, प्रोडक्ट क्या बना अपना, C H three C H C H three, C पे लगा है O M G I, oh my god, O M G I, ठीक है, और यहाँ H, ये H मेरा, और इससे कौन जुड़ गया, इससे जुड़ गया C H, C H three, C H three. अगर मैं इसका अब हाइड्रोलिसिस कर दूं, इसका हाइड्रोलिसिस कर दूं, इसका हाइड्रोलिसिस कर दूं, तो ये OH और ये H, ये OH और ये H, तो ये हमें मिला C H three, C H, C H three, यहां मिल गया अपना सी एच और ऊपर आ गया अपना OH और ये आ गया अपना C H, C H three और इधर आ गया सी एच थ्री। क्या ये मेरा प्रोडक्ट है? One two two four dimethyl, two four dimethyl pentane, pentane और अपना one two three four five, five पे लगा है ऑल, और थ्री पे लगा है ol, pentane three ol. Yes sir, this is our product, this is our product, two four dimethyl pentane three ol. तो हमारा आंसर होगा डी, हमारा आंसर होगा डी। आप ऐसे ही two methyl butane one ol और two methyl magnesium iodide, two methyl pentanoate और ये आप करके एक बार देख सकते हैं, करके आप देख सकते हैं, लेकिन आंसर क्या होगा, डी होगा। ठीक है, काफी लेंदी हो जाएगा अगर मैं हर चीज बताते चलूंगा। तरीका मैंने बता दिया आपको कि आप कभी भी किसी भी R M G X Grignard reagent की रिएक्शन अगर आप एल्डिहाइड और कीटोन पे करते हैं तो रिएक्शन कैसे प्रोसीड होती है, रिएक्शन कैसे प्रोसीड होती है, प्लीज नोट डाउन करें।
चलो आगे बढ़ाता हूं कहानी को, बढ़े आगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है। चलिए आपके पास देखो orthohydroxy benzyl alcohol. What is orthohydroxy benzyl alcohol? This is ortho hydroxy benzyl, ortho hydroxy benzyl chloride, benzyl alcohol, benzyl alcohol, ठीक है। जब रिएक्ट करेगा PCl5 के साथ तो क्या प्रोडक्ट मिलेगा, उसका आईयूपीएसी नेम अपने को करना है। चलो देखते हैं PCl5 को क्या मैं PCl3 Cl Cl लिख सकता हूं? यस सर लिख सकते हैं। क्या हुआ मेरा, ये H और Cl निकल गया, HCl बन गया। दूसरा मेरा O और PCl3 निकल गया, POCl3 बन गया, और साथ में क्या बना, साथ में क्या बना, ध्यान दीजिएगा, साथ में क्या बना मेरा, साथ में बना CH2Cl और ये मेरा आ गया OH। अब इसका मुझे आईयूपीएसी नेम बताना है, इसका मुझे आईयूपीएसी नेम बताना है, ठीक है, आईयूपीएसी नेम बताना है। तो मैं इसे ये बोल सकता हूं, देखिएगा, देखिएगा टू पे लगा है क्लोरोमिथाइल, ये फंक्शनल ग्रुप है, इसे फर्स्ट नाम दिया, प्रायोरिटी ऑर्डर में पहले आता है। ये दूसरा बहुत अच्छा क्वेश्चन है। टू पे लगा है क्लोरोमिथाइल, टू पे क्या लगा है क्लोरो और ये मिथाइल, टू पे लगा है क्लोरोमिथाइल और, और ये क्या हुआ phenol, phenol, two chloromethyl phenol. Answer क्या होना चाहिए, आंसर क्या होना चाहिए बी, आंसर क्या होना चाहिए बी। टू पे लगा है क्लोरोमिथाइल एंड फिनॉल, तो जो प्रोडक्ट बनेगा उसका आंसर क्या होगा, पी होगा। क्लियर है, बढ़ जाएं आगे। चलिए देखिएगा, उतार लो जल्दी से, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is true. कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, समझिएगा कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। Ammonia is the weakest reducing agent and the strongest base among group 15 hydride. अगर आपको पता हो ammonia, phosphine, arsine, stibine and bismuthine, ये हाइड्राइड होते हैं ग्रुप 15 के। नीचे जाने पे एसिडिटी क्या होती है, नीचे जाने पे एसिडिटी क्या होती है, बढ़ती है, क्योंकि बॉन्ड लेंथ बढ़ती जाती है। अब क्या पूछ रहा है, बेसिसिटी नीचे जाने पे क्या होती है, घटती है। बेसिसिटी नीचे जाने पे क्या होती है, घटती है। बेसिसिटी नीचे जाने पे क्या होती है, घटती है। मतलब अमोनिया सबसे अच्छा बेस होगा, अमोनिया सबसे अच्छा बेस होगा, स्ट्रॉन्गेस्ट बेस, ये तो कहानी सही है, स्ट्रॉन्गेस्ट बेस होगा अमंग ग्रुप 15 हाइड्राइड। और पूछ रहा है ammonia is weakest reducing agent. अब रिड्यूसिंग एजेंट का पता कैसे लगाएं, जो आसानी से हाइड्रोजन दे दे। एलिमेंट हाइड्रोजन बॉन्ड लेंथ छोटी, फॉस्फोरस हाइड्रोजन बॉन्ड लेंथ इसमें बढ़ गई, आर्सेनिक हाइड्रोजन की बॉन्ड लेंथ और बढ़ गई, एंटीमनी हाइड्रोजन की बॉन्ड लेंथ और बढ़ गई, बिस्मिथ हाइड्रोजन की बॉन्ड लेंथ और ज्यादा बढ़ गई, और ज्यादा बढ़ गई। आप देख रहे हैं जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं बॉन्ड लेंथ बढ़ती जा रही है, मतलब रिड्यूसिंग पावर बढ़ती जा रही है।
रिड्यूसिंग पावर बढ़ती जा रही है, रिड्यूसिंग पावर बढ़ती जा रही है, मतलब क्या स्टेटमेंट सही है? Ammonia is weakest reducing agent बिल्कुल सही है, एंड स्ट्रॉन्गेस्ट बेस बिल्कुल सही है। तो statement A is correct, statement A correct है। बाकी के स्टेटमेंट कैसे होंगे? कोई मतलब नहीं। Ammonia is strongest reducing agent गलत बात है, ammonia is weakest reducing agent सही है, as well as weakest base गलत हो गया, ammonia is strongest reducing agent गलत हो गया। तो आंसर क्या सही है? ए सही है। बाकी ऑप्शन कैसे हैं? गलत हैं। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर शॉट है? बढ़ जाएं आगे। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है मेरे पास identify the secondary alcohol from the following set, from the following set. अब इस क्वेश्चन में मैं CBSE से सहमत नहीं हूं जो उसने आंसर की दी हुई है, जो उसने आंसर की दी हुई है। चलो फिर भी अपन देखते हैं सेकेंडरी अल्कोहल क्या होता है, समझना, समझना। पहले वाले को मैं देखूं, पहले वाले को मैं देखूं, पहले वाले को मैं देखूं, इसको मैं अगर देखूंगा तो सुनना, अगर अल्कोहल से जुड़ा हुआ, अल्कोहल से जुड़ा हुआ कार्बन, अल्कोहलिक फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा हुआ कार्बन दो और कार्बन से जुड़ा है, दो और कार्बन से जुड़ा है, तो this is 2 degree alcohol, ये तो सही है, पहला वाला 2 डिग्री अल्कोहल है। इसकी बात करें, इसकी बात करें दूसरे वाले की, आपका है सी ओ एच और इस पे 3 लगे हुए हैं सी टू एच फाइव, तीन लगे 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 हैं सी टू एच फाइव। अब अगर मैं कहूं कि ओ एच से जुड़ा हुआ कार्बन तीन और कार्बन से जुड़ा है, तीन और कार्बन से जुड़ा है, तो ये तो हुआ 3 डिग्री अल्कोहल, ये तो हुआ 3 डिग्री अल्कोहल। चलो ये तो नहीं हो सकता, आपसे पूछ रहा है 2 डिग्री अल्कोहल। अब ये है थर्ड फिनॉल। अब कुछ बुक में फिनॉल के बारे में ये लिखा जाता है कि भैया फिनॉल जो है, फिनॉल जो है, फिनॉल से जुड़ा हुआ OH group, OH group, OH group दो और से जुड़ा है, दो और से जुड़ा है, फिनॉल से जुड़ा हुआ, फिनॉल से जुड़ा हुआ कार्बन दो और कार्बन से जुड़ा है, दो और कार्बन से जुड़ा है, तो कुछ बुक इसे लिखती हैं कि भैया ये 2 डिग्री अल्कोहल है, ये 2 डिग्री अल्कोहल है, ठीक है, क्योंकि उससे जुड़ा हुआ कार्बन दो और से जुड़ा है 2 डिग्री, लेकिन आपके आंसर की में ये नहीं दिया है, बोला है ये फिनॉल है। और लास्ट वाले को देखना, इसको देखना, इसको देखना, यहां लगा है सी ओ एच और इधर लगा है C H three. O H से जुड़ा हुआ कार्बन दो और से जुड़ा है, दो और से जुड़ा है, ये 2 डिग्री अल्कोहल दिया हुआ है। तो मेरे अकॉर्डिंग तो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ तीनों होने चाहिए थे, लेकिन जो आपको आंसर आया है वो फर्स्ट और फोर्थ का आया है, तो मैं टिक कर रहा हूं, ठीक है। चलो देखते हैं आगे कुछ प्रोसेस हुआ तो अपन लिख के जरूर देंगे कि भैया ये ऑप्शन गलत हो सकता है, क्योंकि कुछ बुक में फिनॉल को सेकेंडरी अल्कोहल दिया गया है। ये मेरा मानना था, मैंने आपको बताया, ये नहीं कि सर ने कुछ भी बता दिया, आपकी आंसर की में जो दिया हुआ है, नहीं तो बाद में आप कंपेयर करें कि भैया हमें तो ऐसा दिया था और आपने ऐसे कराया। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है alkene decolourise bromine water. Alkene जो होते हैं, मेरा कोई भी एल्कीन है, अगर मैंने याद रखना है ब्रोमीन और CCl4 ये होते हैं टेस्ट ऑफ अनसैचुरेशन। क्या होता है? Test of unsaturation, test of unsaturation, unsaturation. Bromine का कलर कैसा होता है? ब्राउन कलर होता है। ब्रोमीन ब्राउन कलर का होता है, ब्रोमीन ब्राउन कलर का होता है। जैसे ही आपने इसके साथ रिएक्शन करा, इसके साथ रिएक्शन करा, ये बॉन्ड टूटा, ये बॉन्ड टूटा और आपका क्या जुड़ गया, यहां जुड़ गया C H two B R और यहां जुड़ गया आपका C H two B R. आपका क्या मिल गया? विसिनल डाइब्रोमाइड मिल गया। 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 तो क्या पूछ बोल रहा है, और प्लस ब्राउन कलर क्या हो जाएगा? डिसअपियर। ब्राउन कलर क्या हो जाएगा? डिसअपियर। ब्राउन कलर क्या हो जाएगा? डिसअपियर। ये टेस्ट ऑफ अनसैचुरेशन होता है जो कि डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, अनसैचुरेटेड मतलब जो डबल बॉन्ड है जिनके पास और ट्रिपल बॉन्ड है वो देते हैं। कभी भी एल्केन ब्रोमीन वाटर टेस्ट नहीं देते, ब्रोमीन CCl4 test नहीं देते, बेंजीन भी नहीं देता। क्यों? क्योंकि ये रेजोनेंस से स्टेबलाइज होता है, डबल बॉन्ड होते हुए भी ये नहीं देते, ये चीज याद रखना। तो क्या पूछ रहा है? Alkene decolorize bromine water in presence of CCl4 due to the formation of allyl नहीं, विनाइल नहीं, ब्रोमो नहीं, विसिनल डाइब्रोमाइड, विसिनल डाइब्रोमाइड। प्लीज इसे नोट डाउन करो, जल्दी आओ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। नेक्स्ट है अपने पास सेक्शन बी में ही असर्शन एंड रीजन। चलो give below, uh, given below are, uh, two statement labelled as, uh, assertion and reason. चलो देखते हैं असर्शन क्या है अपने पास। दिया है अपने पास इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। आपको पता होना चाहिए क्या होती है। जब कोई isolated gaseous atom, isolated gaseous atom एक इलेक्ट्रॉन गेन करता है, एक इलेक्ट्रॉन गेन करता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से, तो जो अमाउंट ऑफ एनर्जी निकलती है उसे कहते हैं electron gain enthalpy of oxygen. Of oxygen is less than that of fluorine. बिल्कुल सही है, लेफ्ट से राइट जैसे जैसे जाते हैं इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी बढ़ती जाती है, ठीक है, और फ्लोरीन की ज्यादा होगी, बिल्कुल सही है, but greater than nitrogen, greater than nitrogen, बिल्कुल सही है, नाइट्रोजन से ज्यादा होगी ऑक्सीजन की और ऑक्सीजन से ज्यादा होगी फ्लोरीन की। तो यही बोल रहा है ना, electron gain enthalpy of oxygen is less than that of fluorine, बिल्कुल सही है, but greater than that of nitrogen, ये भी सही है। चलो द ये स्टेटमेंट सही है, the ionization enthalpy of element follow the order nitrogen फिर ऑक्सीजन फिर फ्लोरीन, नाइट्रोजन ज्यादा नहीं, गलत स्टेटमेंट हो गया। तो असर्शन तो सही है लेकिन रीजन गलत है। तो A is true but R is wrong, answer क्या होना चाहिए? आंसर होना चाहिए C. A is true is but R is wrong, answer क्या होना चाहिए? सी। जल्दी आइए।
A is true but R is false, answer होना चाहिए सी। जल्दी आइए। चलो जी, चलो जी, आज साफ साफ कहता हूं, अगले क्वेश्चन पे आता हूं। Alkyl halides are insoluble in water. अब ध्यान दीजिएगा, आपको ये पता होना चाहिए, एक कॉन्सेप्ट हम पढ़ते हैं like dissolve like, like dissolve like, like dissolve like, इसका मतलब क्या है? लाइक डिसॉल्व लाइक इसका मतलब क्या है, समझिएगा। जितने भी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट होते हैं, जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में सॉल्युबल होते हैं, और आयनिक कंपाउंड पोलर सॉल्वेंट मतलब वाटर में सॉल्युबल होते हैं। एल्किल हैलाइड जो कि एक ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट ऑर्गेनिक है, ऑर्गेन इसको ऐसे लिख देते हैं, एल्किल हैलाइड जो कि ऑर्गेनिक नेचर का है या कोवैलेंट नेचर का है या कोवैलेंट कंपाउंड है, वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में ही सॉल्युबल होगा, लेकिन पानी में कैसा होगा? इनसॉल्युबल होगा। पानी में कैसा होगा? इनसॉल्युबल। करेक्ट स्टेटमेंट है, करेक्ट स्टेटमेंट है। Alkyl halides have halogen attached to sp3 hybridized carbon. चलो ये मान लीजिए एल्किल हैलाइड है, ये मेरा एल्किल हैलाइड है जिसमें हैलोजन sp3 hybridized carbon से जुड़ा होता है। देखते हैं, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, चार सिग्मा, चार सिग्मा से घिरा हुआ है, कोई लोन पेयर नहीं, कोई लोन पेयर नहीं, टोटल चार, मतलब कौन सा हाइब्रिडाइजेशन? sp3 hybridization. तो ये भी सही, ये भी सही, लेकिन क्या इन दोनों में कोई रिलेशन है कि भैया एल्किल हैलाइड इनसॉल्युबल है पानी में क्योंकि उनका sp3 hybridization होता है? ऐसा कोई भी रीजन इसका नहीं है। तो both A and R are true, but R and R is correct explanation of A, ये गलत हो गया, आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है ए का। Both A and R are true, A और आर दोनों सही हैं, लेकिन R is not the correct explanation of A. Answer होना चाहिए बी, आंसर होना चाहिए बी। आइए, दोनों सही है लेकिन आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है ए का, आंसर होना चाहिए बी। चलो जी आगे बढ़ाता हूं। Next question, molarity of solution, molarity of a solution क्या होती है? मोलैरिटी सिंपल वर्ड में कहूं, number of moles of solute dissolve in one litre of solution. तो number of moles of solute upon volume of solution in litre. Number of moles क्या होते हैं? Given weight upon molecular weight, given weight upon molecular weight, and volume अगर एमएल में ले लेंगे तो ऊपर कितना हो जाएगा? थाउजेंड से मल्टीप्लाई हो जाएगा। चलो ये है अपनी मोलैरिटी। मोलैरिटी में टर्म कौन सा आ रहा है? वॉल्यूम। तो molarity of a solution changes with change in temperature. क्यों? बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, मोलैरिटी टेम्परेचर बदलने के साथ बदल जाती है क्योंकि टेम्परेचर बदलने से वॉल्यूम बदल जाएगा, टेम्परेचर बदलने से वॉल्यूम बदल जाएगा तो मोलैरिटी बदल जाएगी। चलो मोलैरिटी इज अ, अरे यार कैसी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी हो सकती है? चार ही कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती हैं। सबसे पहला है relative lowering of vapour pressure, दूसरा है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, तीसरा है डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, और चौथा है अपना Osmotic pressure, osmotic pressure. चार ही कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है। Molarity is a concentration term, concentration term, term जिससे सांद्रता नापते हैं, लेकिन this is not a colligative property. तो भैया A is true but R is false, तो आंसर क्या होगा? आंसर क्या होगा? आंसर होगा C. A is true but R is false, answer होगा सी। जल्दी देखिए इसे, जल्दी देखिए इसे। A is true but R is false, answer होगा सी। आंसर क्या होगा? सी होगा अपना। चलो बढ़ाता हूं कहानी को आगे, बढ़ाता हूं कहानी को आगे। मेरी अगली कहानी है SO2 is a reducing agent, SO2 reducing agent as it is. अगर जिस बच्चे ने मेरा वन शॉट रिवीजन वीडियो देखा है, एज इट इज मैंने ऐसा लिखाया था, मैंने कहा था SO2 अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता है और रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी नीचे का जाने पे घटती है। SO2, सल्फर SeO2 और TeO2 तक जैसे जैसे जाता जाऊंगा रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी, रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी कैसी होती जाएगी? रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी भी घटती जाएगी, घटती जाएगी। और TeO2 एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, मैंने बताया था। तो ऐसी SO2 रिड्यूसिंग एजेंट है और TeO2 ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बिल्कुल सही, एनसीईआरटी की लाइन बाय लाइन, ठीक है। अब लिखा है reducing property of dioxide, reducing property of dioxide from SeO2 TeO2 क्या होती है? डिक्रीज होती है। असर्शन भी सही, रीजन भी सही, उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी कि आप SO2 से TeO2 तक जाते जाएंगे तो SO2 रिड्यूसिंग एजेंट है, TeO2 ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्यों? क्योंकि भैया क्या कहानी है, क्योंकि सर SO2 में रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी TeO2 से जाने तक घटती जाएगी, दैट्स वाई TeO2 क्या हो गया? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया। आंसर क्या होगा? ए होगा। Both A and R are true but and R is the correct explanation of A. R is the correct explanation of A. जल्दी आइए, जल्दी आइए, बढ़ जाएं आगे, बढ़ जाएं आगे। चलो आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं कहानी को, कहानी को आगे नई दिशा देता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट KF, जिसे अपन कहते हैं मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट भी, depends upon the nature of solvent. किस पे डिपेंड करता है? सॉल्वेंट के नेचर पे डिपेंड करता है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Cryoscopic constant is a universal constant, नहीं, अलग अलग सॉल्वेंट लेते जाओगे आप, बेंजीन सॉल्वेंट ले लो, वाटर सॉल्वेंट ले लो, बदल जाएगा। तो this is not the universal constant. पानी है मान लिया उसके लिए फिक्स है, लेकिन दूसरा सॉल्वेंट बदला उसके लिए भी बदल जाएगा, ठीक है। तो cryoscopic constant depends upon the nature of solvent, बिल्कुल सही है, लेकिन यूनिवर्सल कांस्टेंट होगा गलत। तो A is true but R is false, तो answer should be C. Answer क्या होना चाहिए? सी होना चाहिए। आंसर क्या होना चाहिए? सी होना चाहिए। चलिए 50 मार दें, 50 मार दें जल्दी से। चलो लास्ट क्वेश्चन, ओ लास्ट नहीं मतलब 50 वाला क्वेश्चन।
लिखा हुआ है दिस सेक्शन सी आ गया अपना, सेक्शन सी आ गया। 50 नंबर क्वेश्चन से सेक्शन सी शुरू हो चुका है। This section consist of 6 multiple choice questions with an overall choice to attempt any 5। आपको कोई भी 5 अटेम्प्ट करने हैं। In case more than desirable number of questions are attempted, अगर डिजायरेबल क्वेश्चन से ज्यादा आपने अटेम्प्ट कर लिए, only first 5 will be consider, तो शुरुआत के 5 ही कंसीडर किए जाएँगे। मान लीजिए आपने 6 के 6 कर दिए, ठीक है, और तो स्टार्टिंग के 5 ही होंगे, इसलिए जो 5 करो अच्छे से करना। चलो देखते हैं match the following. Amino acid, amino acid अगर आपको पता होगा अमीनो एसिड क्या बनाते हैं, ज्विटर आयन बनाते हैं, तो ये सही है। अमीनो एसिड क्या बनाते हैं, ज्विटर आयन बनाते हैं। थायामीन, थायामीन किसमें पाया जाता है, थायामीन किसमें पाया जाता है, थायामीन पाया जाता है, थायामीन, चलो चलो देखते हैं। Insulin, insulin, insulin is a protein, insulin क्या है, एक प्रोटीन है, ठीक है। फॉस्फोडाइएस्टर लिंकेज किसमें पाई जाती है, न्यूक्लिक एसिड में पाई जाती है, न्यूक्लिक एसिड में पाई जाती है, ठीक है। और थायामीन किसमें पाया जाता है, डीएनए में पाया जाता है। थायामीन किसमें पाया जाता है, डीएनए में पाया जाता है। तो इस हिसाब से मेरा which of the following is the best matched option, देखते हैं ए से मिल रहा है डी, फर्स्ट, फर्स्ट से मिल रहा है डी, तो देखो फर्स्ट से मिल रहा है डी, बी और सी सही होना चाहिए। दूसरा, रुक जाओ रुक जाओ, दूसरा, दूसरे से मिल रहा है सी, दूसरे से मिल रहा है सी, बिल्कुल सही है। फिर से बढ़ा, तीसरे से मिल रहा है ए, तीसरे से मिल रहा है ए, सही है। और फोर्थ से, फोर्थ से मिल रहा है, फोर्थ से मिल रहा है बी, सही है। तो आंसर क्या होना चाहिए, बी। आंसर क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए, आंसर होना चाहिए बी, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है, आंसर होना चाहिए बी। पहले ये उतारो, पहले ये उतारो और इसका आंसर बी उतार लो, इसका आंसर बी उतार लो, ठीक है। चलो क्लियर है, मिटा दें, मिटा दें, चलो जी आगे बढ़ते हैं। चलिए देखिए अपना क्वेश्चन नंबर 51 है, which of the following analogies is correct. आपको पता करना है कौन सी एनालॉगी करेक्ट है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। नाइट्रोजन का electronic configuration one S two, two S two, two P three, nitrogen का एटॉमिक नंबर 7 होता है, yes, electronic configuration one S two, two S two, two P three बिल्कुल सही है, टू पी थ्री बिल्कुल सही है, लेकिन आपके पास अर्गॉन है, ठीक है, हीलियम नियॉन अर्गॉन, अर्गॉन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 18 होता है, 18 होता है, ठीक है। और ये किसका दिया हुआ है, ये किसका दिया है, one S two, two S two, two P six, helium neon का दिया हुआ है, ये तो गलत हो गया, ये तो गलत हो गया। अर्गॉन का होता है 18 एटॉमिक नंबर, इसका होगा three S two, three P six, चलो ठीक है, चलो ठीक है, <clears throat> पहला गलत। कार्बन मैक्सिमम कंपाउंड बनाता है, बिल्कुल सही। जेनॉन नो कंपाउंड, अरे X C P T F six, X C P T F six, ठीक है, ये इसका कंपाउंड होता है, X C P T F six ये इसका कंपाउंड होता है। चलो गलत हो गया, ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया कि जेनॉन कोई कंपाउंड नहीं बनाता।
ठीक है, XeF2 का लीनियर स्ट्रक्चर होता है। अगर आपको स्ट्रक्चर बनाना है तो पहले हाइब्रिडाइजेशन चेक करो, XeF2 में हाइब्रिडाइजेशन चेक करो। हाफ कितने मोनोवैलेंट एटम जुड़े हैं, दो। जीरोन के वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, आठ, ten by two, ten by two मतलब फाइव, फाइव मतलब आ, कौन सा hybridisation, S P three D hybridization. और जब भी S P three D hybridization आता है, जो लोन पेयर होते हैं, ध्यान देना S P three D hybridization में, आ, अब देखिएगा कि जिनॉन ग्रुप 18 का मेंबर है, ग्रुप 18 का मेंबर है मतलब वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन, आठ इलेक्ट्रॉन, आठ इलेक्ट्रॉन, आठ में से दो ने क्या बना लिए, बॉन्ड बना लिए, बचे छह इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन मतलब तीन लोन पेयर, तीन lone pair. S P three D hybridization में लोन पेयर क्या ऑक्यूपाई करते हैं, लोन पेयर ऑक्यूपाई करते हैं इक्वेटोरियल पोजीशन, इक्वेटोरियल पोजीशन, और इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट ऑक्यूपाई करते हैं, मोस्ट इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट ऑक्यूपाई करते हैं एक्सियल पोजीशन। और आपका जो शेप आता है XeF2 का वो कुछ ऐसा आता है, ये देखिए कुछ ऐसा आता है, ये कुछ ऐसा आता है, ये दोनों 120 डिग्री के एंगल पे हैं, इनका रिजल्टेंट इधर से, इसका रिजल्टेंट इधर से, इसने इसको कैंसिल करा, इधर F, इधर F, इधर F। आपका शेप कैसा देखने मिल रहा है, आपको शेप देखने मिल रहा है लीनियर। कैसा शेप देखने मिल रहा है, आपको शेप देखने मिल रहा है लीनियर। ठीक है सर, तो XeF2 linear होता है। C L F three, C L F three, अब ClF3 का हाइब्रिडाइजेशन निकालो, ClF3 का हाइब्रिडाइजेशन निकालो, हाइब्रिडाइजेशन निकालो, हाफ कितने मोनोवैलेंट एटम जुड़े हैं, तीन। कौन से ग्रुप का मेंबर है, ग्रुप 17 का मेंबर है। कौन से ग्रुप का मेंबर है, ग्रुप 17 का मेंबर है, मतलब वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन, सात, ten by two, ten by two मतलब फाइव, फाइव मतलब S P three D hybridization. अब देखिए वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन है, तीन ने बॉन्ड बना लिए, बचे चार इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन मतलब दो लोन पेयर, दो लोन पेयर। तो ध्यान दीजिएगा दो लोन पेयर में से एक इधर आ गया, एक इधर आ गया, ये एक एफ इधर, ये एक एफ इधर, ये एक एफ इधर, ये इसको रिपेल करेगा, lone pair bond pair repulsion लगेगा, इसका शेप आपको देखने मिलेगा कुछ ऐसा, बेंट टी शेप। कैसा देखने मिलेगा, टी शेप या bent T shape, T shape या बेंट टी शेप। और आपको दिया क्या हुआ है, ट्राइगोनल प्लेनर, गलत हो गया, गलत हो गया। अब हीलियम मेट्रोलॉजिकल ऑब्जर्वेशन में इसका यूज किया जाता है, बिल्कुल सही है, और अर्गॉन का यूज किया जाता है मेटलर्जिक प्रोसेसेस में, ये सही है। तो आंसर क्या होगा, आंसर होगा डी। आंसर क्या होगा, डी। जल्दी आइए, 51 का आंसर क्या होगा, डी होगा। इजी है, कोई टफ है नहीं सर, इसमें कोई भी टफनेस नहीं है क्वेश्चन में, कोई भी टफनेस नहीं है क्वेश्चन में। चलो आगे बढ़ाते हैं कहानी को, आगे बढ़ाते हैं कहानी को। लिखा है complete the following analogy, same molecular formula but different structure, उसे कहते हैं ए। अगर सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है लेकिन डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर आ रहे हैं, molecular formula same, structure different different, उन्हें नाम दिया जाता है आइसोमर। उन्हें क्या नाम दिया जाता है, आइसोमर। तो ए तो हो गया आइसोमर, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम लेकिन स्ट्रक्चर डिफरेंट डिफरेंट, वो होते हैं आइसोमर। ठीक है, non superimposable mirror images of each other, ऐसे दो कंपाउंड जिनमें जो एक दूसरे के non super imposable mirror images हैं वो दिखाते हैं ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म दिखाते हैं और वो कहलाते हैं इनेंशियोमर्स। क्या कहलाते हैं? इनेंशियोमर्स। क्या कहलाते हैं? इनेंशियोमर्स। तो चेक कर लो आंसर क्या होना चाहिए, चेक कर लो। पहला आइसोमर, दूसरा इनेंशियोमर, आंसर ए ही सही है, ए बाकी तो गलत ही है। चलो जल्दी आओ, ए होगा आइसोमर, बी होगा इनेंशियोमर, ठीक है। Same molecular formula but different structure, उन्हें हम कहते हैं isomer. Non superimposable mirror image वो कहलाते हैं इनेंशियोमर। बोलो क्लियर है? यस सर क्लियर है, यस सर क्लियर है। चलो जी कहानी को आगे बढ़ाएँ, कहानी को आगे बढ़ाएँ। अगला क्वेश्चन, ओ हो हो, केस दिया हुआ है कोई अपने पास, रीड द पैसेज, ध्यान देना, given below and answer the following question 53 से 55, और 55 पर कहानी अपनी खत्म होने वाली है। चलो पढ़ते हैं। Early crystallographers had trouble solving the structure of inorganic solids. आपको इनऑर्गेनिक सॉलिड्स का स्ट्रक्चर पता करने में बहुत, बहुत प्रॉब्लम आती थी। Using x-ray diffraction, using x-ray diffraction, किसका यूज करके? एक्सरे डिफ्रैक्शन का यूज करके। जब आप एक्सरे डिफ्रैक्शन का यूज करते थे तो आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आती थी। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? Because some of the mathematical tools for analyzing the data had not yet been developed. ठीक है, जो कुछ डेटा, अ, था उसको अगर अपने को एनालाइज करना था वो उस टाइम पे डेवलप नहीं हो पाया था। Once a trial structure was propose, जैसे ही ट्रायल स्ट्रक्चर प्रपोज किया जाता था, it was relatively easy to calculate the diffraction pattern, but it was difficult to go the other way from the diffraction pattern to structure. आप इससे डिफ्रैक्शन पैटर्न का पता लगा सकते थे, लेकिन डिफ्रैक्शन पैटर्न से स्ट्रक्चर का पता नहीं लगा सकते थे। If nothing was known a prior about the arrangement of atom in the unit cell, it was important to develop, तो ये इंपॉर्टेंट हो गया कि some guidelines for guessing the coordination number. अब क्या डेवलप हो गया? कोऑर्डिनेशन नंबर का कॉन्सेप्ट आया। And bonding geometries of atom, and bonding geometries of atom in crystal. The first such rule, अब अपने को कोई रूल डेवलप करना था, it was important to develop some guidelines, कुछ ऐसी गाइडलाइन डेवलप करो to guessing the coordination number and bonding geometries of atom in a crystal. किसी सॉलिड में हम कोऑर्डिनेशन नंबर कैसे पता करें, इसके लिए कुछ गाइडलाइन लाओ भाई, ज्योमेट्री लाओ, क्योंकि अगर आप एक्सरे, एक्सरे डिफ्रैक्शन का यूज कर रहे हैं तो आप डिफ्रैक्शन पैटर्न तो पता कर पा रहे हैं, लेकिन उसके बाद अरेंजमेंट कैसी है उसको पता नहीं कर पा रहे हैं। तो अब हम कुछ ऐसी गाइडलाइन के बारे में बात कर रहे हैं जिससे कोऑर्डिनेशन नंबर और बॉन्डिंग ज्योमेट्री पता कर सके। ऐसा पहला रूल आया, the first such rule.
The first such rule was proposed by Linus Pauling. किसने प्रपोज किया? लीनस पॉलिंग ने प्रपोज किया कि भैया आपको ज्योमेट्री के बारे में पता करना है, बॉन्डिंग के बारे में पता करना है, तो मैं पहला रूल प्रपोज कर रहा हूं। कौन थे वो? Linus Pauling. Who considered how one might pack together, how one might pack together oppositely charge sphere of different radii. ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट चार्ज स्फीयर जिनकी रेडाई डिफरेंट डिफरेंट है वो कैसे अरेंज होंगे। Pauling proposed from geometric consideration that the quality of fit dependent upon radius ratio. कौन कैसे फिट होंगे कैटायन और एनायन, वो किस पे डिपेंड करता है? रेडियस रेशियो पे डिपेंड करता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात, of the cation and anion, of the cation and anion. Upon discuss कर चुके हैं one shot radio, one shot video में रेडियस रेशियो के बारे में। देख लिया आपने, जो जो उसने कहा मैंने एक्सप्लेन करते चला, आपको टफ नहीं लगेगा, आपको टफ नहीं लगेगा। अब अपन क्या देखने जा रहे हैं, पहली गाइडलाइन आई कि भैया आपका कोई भी आयनिक कंपाउंड है जिसे लीनस पॉलिंग ने कहा, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट आयन है, जैसे मान लीजिए Na ion है, Cl ion है, दोनों की रेडियस अलग अलग है। अब अपने को ये पता करना है कि वो दोनों एक दूसरे से फिट कैसे होते हैं, फिट कैसे होते हैं, आयनिक कंपाउंड का स्ट्रक्चर कैसे होता है, वो किससे पता चलेगा? रेडियस रेशियो से। आगे बढ़ाते हैं इस कहानी को, और आगे कहानी ये है, if the anion, आपका जो भी एनायन है is considered as the packing atom, उसे अगर पैकिंग एटम मान लिया जाए in the crystal, in the crystal, then the smaller cation, तो जो स्मॉलर कैटायन होता है फिल्स इंटरस्टिशियल साइट, तो जो स्मॉलर कैटायन होता है वो फिल करता है इंटरस्टिशियल साइट या होल्स, ठीक है। तो जो स्मॉलर कैटायन होता है, ध्यान देना, if the anion is considered as a packing atom in crystal, then smaller cation fill interstitial site या holes. Cation will be find arrangement in which they can contact with larger number of anion, ठीक है। Cation will find, find arrangement in which they can contact with larger number of anion. If the cation can touch all its nearest neighboring anion, then the fit is good. अब ये लाइन काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। अगर कैटायन है वो सारे के सारे अपने नेबर एनायन को टच कर रहा है तो हम कहते हैं फिट इज गुड। हम पैकिंग की बात कर रहे हैं आयनिक कंपाउंड की, और अगर कैटायन सारे के सारे एनायन को टच कर रहा है तो फिट कैसा होता है? गुड होता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात। If the cation is too small for given site, लेकिन अगर कैटायन किसी साइट के लिए बहुत छोटा है, that, uh, that coordination number will be unstable, then coordination number will be unstable and it will prefer a lower coordination structure. तो उसे हम कहेंगे लोअर कोऑर्डिनेशन स्ट्रक्चर बनाएगा। The table given Gives the ranges of cation or anion radius ratio that give the least fit for a given coordination geometry. अब हमारे इस पूरी कहानी का कंक्लूजन क्या है कि भैया हम रेडियस रेशियो के बेसिस पे, इस पूरी कहानी का कंक्लूजन सुनना कि हम रेडियस रेशियो के बेसिस पे, रेडियस रेशियो के बेसिस पे क्या पता करने जा रहे हैं। रेडियस रेशियो के बेसिस पे हम ये पता करने जा रहे हैं कोऑर्डिनेशन नंबर कैसा होगा और ज्योमेट्री कैसी होगी। लॉजिक क्लियर है? रेडियस रेशियो क्या होता है? Radius of cation upon radius of anion. याद रखने का तरीका, ऊपर सी नीचे ए, तो जो सीए होता है ना चार्टर अकाउंटेंट होते हैं, ऐसा याद रखना। और रेडियस रेशियो की अलग अलग रेंज हमें बताएगी कि भैया आपका, देखना रेडियस रेशियो की अलग अलग रेंज हमें बताएगी कि ज्योमेट्री कैसी है, ज्योमेट्री कैसी है, कोऑर्डिनेशन नंबर कैसा है, कोऑर्डिनेशन नंबर कैसा है। बोलो क्लियर है? ये मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया। अब बात करते हैं आपके पास जो टेबल दी हुई है उसके बारे में। चलो, कोऑर्डिनेशन नंबर इधर दो है तो ज्योमेट्री आएगी लीनियर, ज्योमेट्री आएगी लीनियर और रेडियस रेशियो होगा जीरो से जीरो पॉइंट वन फाइव फाइव के बीच में, ठीक है। अगर कोऑर्डिनेशन नंबर तीन है मतलब ज्योमेट्री कैसी होगी, ट्राई एंगुलर, और रेडियस रेशियो कितना आएगा जीरो पॉइंट वन फाइव फाइव से जीरो पॉइंट टू टू फाइव के बीच में। आप रेडियस रेशियो निकालो, अगर रेडियस रेशियो इसके बीच में आ रहा है तो ज्योमेट्री ट्राई एंगुलर और कोऑर्डिनेशन नंबर इतना। चलो, अगर जीरो पॉइंट टू टू फाइव से जीरो पॉइंट फोर वन फोर के बीच में है, जीरो पॉइंट फोर वन फोर के बीच में है तो ज्योमेट्री कैसी होगी, टेट्राहेड्रल। ज्योमेट्री कैसी होगी, टेट्राहेड्रल, और आपका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आएगा, फोर। कितना आएगा, फोर। अब जीरो पॉइंट फोर वन फोर से zero point seven three T, seven three two के बीच में है तो आपकी कैसी होगी, स्क्वायर प्लेनर, स्क्वायर प्लेनर, और कोऑर्डिनेशन नंबर इसमें भी कितना आएगा, फोर। चलो, और अगर कोऑर्डिनेशन नंबर 0.414 से 0.732 के बीच में देखने मिल रहा है, इस केस में भी ज्योमेट्री ऑक्टाहेड्रल होगी, लेकिन इस केस में कोऑर्डिनेशन नंबर आएगा सिक्स। ये चीज ध्यान देने वाली बात है। 0.414 से 0.732 के बीच में दो केस देखने मिल सकते हैं, एक में स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री, एक में ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री। स्क्वायर प्लेनर में कोऑर्डिनेशन नंबर चार और ऑक्टाहेड्रल में छह। और अगर 0.732 से वन के बीच में है तो क्यूबिक वॉइड होगी और इस केस में कोऑर्डिनेशन नंबर आठ आएगा। और अगर वन है रेडियस रेशियो तो क्यूबो ऑक्टाहेड्रल वॉइड होगी और कोऑर्डिनेशन नंबर आएगा ट्वेल्व। ठीक है सर, ये अपने पास उसने दिया हुआ है, ये अभी पूरा स्टेटमेंट मैंने पढ़ा है। अब इसके बेसिस पे वो क्वेश्चन पूछने जा रहा है। क्या बोल रहा है, the radius of silver ion, silver ion की रेडियस कितनी दी हुई है, 126 पिकोमीटर।
ठीक है, और आयोडाइड आयन इसकी रेडियस अपने पास कितनी दी हुई है, 216 पिकोमीटर, ठीक है। तो आपको बताना है the coordination number of silver ion, तो आपको बताना है कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा। चलो अब हमें पता है कि भैया अगर अपने पास रेडियस दी हुई है, ठीक है, तो हम रेडियस रेशियो निकाल लेते हैं, रेडियस रेशियो निकाल लेते हैं। रेडियस रेशियो की रेंज हमें पता है, रेडियस रेशियो की रेंज हमें पता है, बोलो 0 से 0.155, 0.155 से 0.225, 0.225 से 0.73, ओ, 0.225, 0.414, 0.414 से 0.732, और एक और बार था 0.414 से 0.732, 0.732 से 1 और 1, ये हमारे पास रेंज है। अब हमें रेडियस रेशियो निकालना है, radius of cation upon radius of anion. Cation की रेडियस कितनी दी हुई है अपने पास 126 और एनायन की कितनी दी है 216। चलो अब इसको अगर अपन कैलकुलेट करें तो देखते हैं, देखते हैं कितना आ रहा है। 126 डिवाइड बाय 126 डिवाइड बाय 216, तो ये आ गया अपना 0.58, 0.58 मतलब सर ये हमें मिल रहा है zero point seven, zero point four one four से 0.732 के बीच में। अब क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है, the coordination number. इस केस में कोऑर्डिनेशन नंबर या तो 4 भी हो सकता है या 6 भी हो सकता है। अगर 4 होगा तो स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री होगी, स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री होगी, और अगर 6 होगा तो हमारी ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री होगी, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री होगी। तो आंसर क्या आएगा, 4 आएगा या 6 आएगा। 4 आंसर नहीं दिया हुआ है तो आंसर कितना आएगा, 6 आएगा। ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। आंसर टिक करिए, आंसर टिक करिए, मारा स्क्रीनशॉट। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं, देखो इधर अब भी अपन ने देखा था, अब भी अपन ने देखा था, ये देखो अगर सर 0.414 से 0.732 या 0.414 से 0.732 के बीच में है तो ज्योमेट्री हमें हमेशा या तो स्क्वायर प्लेनर देखने मिलेगी जिसमें कोऑर्डिनेशन नंबर 4 होगा, या ऑक्टाहेड्रल देखने मिलेगी जिसमें कोऑर्डिनेशन नंबर 6 होगा। तो आंसर दिया था 6, तो हमने 6 को टिक कर दिया। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन, आ सॉलिड एबी, कोई सॉलिड एबी है, ठीक है, has a square planar structure, square planar structure है, ठीक है, स्क्वायर प्लेनर स्ट्रक्चर है, ठीक है। If the radius of cation A is 120 picometre, अगर रेडियस ऑफ कैटायन ए कितना दिया है 120 पिकोमीटर, तो अब आपको बताना है calculate the maximum possible value of B. अब आपको बी की वैल्यू बताना है। अगर स्क्वायर प्लेनर स्ट्रक्चर है मतलब रेडियस रेशियो कितना आना चाहिए, रेडियस रेशियो कितना आना चाहिए जल्दी बताओ। अब भी अपन ने देखा रेडियस रेशियो आना चाहिए 0.414 से 0.732 के बीच में, ये रेडियस रेशियो आना चाहिए। अब आपको बताना है maximum possible value of B. Hit and trial method लगाएं, हिट एंड ट्रायल मेथड लगाएं। कैटायन की दी हुई है, कैटायन की दी हुई है 120, अगर मैंने 240 ले लिया तो ये आ गया मेरे पास 0.5, कितना आ गया 0.5 आ गया, ठीक है।
स्क्वायर प्लेनर के लिए तो हमें यही चाहिए होती है। ये देखिए 0.414 से 0.732। दूसरे वाले को भी ट्राई करके देख लेते हैं। 120 डिवाइड बाय 270 देख लेते हैं। 120 डिवाइड बाय 270, ये आ गया 0.44, 0.44, 414 नहीं 0.44 आ गया। पूछ रहा है maximum possible value of anion B. अगला देख लेते हैं, अगला देख लेते हैं, मेरे पास आ गया 120 डिवाइड बाय 280, 280, 120 डिवाइड बाय 280, ये आ गया 0.42, 0.42। और अगला आ गया मेरे पास 120 डिवाइड बाय 290, 290, ये आ गया मेरा 120 डिवाइड बाय 290, ये आ गया 0.41, 0.41। अब पूछ रहा है calculate the maximum possible value of anion B. आपकी मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू कितनी होगी? आपको क्या लग रहा है मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू कितनी आनी चाहिए? चलिए तो देखो आपका रेशियो है 0.414 से 0.732, तो मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू क्या होगी? डी। तो आंसर कितना आना चाहिए? डी आना चाहिए। आंसर कितना आना चाहिए? डी आना चाहिए। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। उतार लो इसे जल्दी से, स्क्रीनशॉट मार लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना आ गुड फिट। मैंने अभी बताया था गुड फिट किसे कहते हैं। Good fit is considered to be one where cation can touch all of its nearest neighbour anion. सारे के सारे अगर नियरेस्ट नेबर एनायन को टच करे तो उसे कहते हैं गुड फिट। मोस्ट नहीं, सम नहीं, नन नहीं, ऑल, ऑल को टच करे तो उसे हम कहते हैं गुड फिट। ये था अपना क्वेश्चन नंबर 55। क्लियर है? चलो इसी के साथ अपना एनसी, ये जो अपना सैंपल पेपर था उसे अपन ने कंप्लीट करा। अब मैंने आप लोगों से पहले ही कह के रखा है कि जितना भी ये सैंपल पेपर में क्वेश्चन आए, अगर आपने मेरी 100 एमसीक्यू सीरीज को फॉलो करा हुआ है तो वो सीरीज से आपके ये सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। वो सीरीज नीट और जेई मेंस के हिसाब से भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उस सीरीज को फॉलो करते हुए चले। और जितने मेरे वन शॉट रिवीजन आ रहे हैं, वन शॉट रिवीजन वीडियो देखिए और आप मेरे 100 एमसीक्यू सीरीज करिए, आप परफेक्ट हो जाएंगे अपने टर्म 1 एग्जाम के लिए। ये मेरा वादा है, ये मेरा वादा है। आपको खुद ही रियलाइज हो जाएगा जब आप मेरे क्वेश्चन करेंगे और उसके बाद इस पेपर को सॉल्व करेंगे, आपको समझ आएगा कि सर ने जितना कराया है उसमें से सारे क्वेश्चन यहां मिल गए हैं हमें। इसी के साथ आज की कहानी को अपन यहीं पे खत्म करते हैं। उससे पहले एक ही बात कहना चाहूंगा, जैसे कि magnet brain क्लास केजी से Class 12 तक के लिए फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर रहा है, इतनी मेहनत कर रहे हैं टीचर दिनों रा, दिन रात लग के। आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आज, आज की कहानी आपको कैसी लगी। इसी के साथ कहानी को विराम देता हूं। Thank you so much.